औरे-एकृष्टा तो पिछले सत्र में पिछले युनिट में हमने दसवा धयर फ़ो है उसके 20 वेश लोग तक चरचा की थी तो 20 वेश लोग तक चरचा में हमने विविध विश्यों की चरचा की कि रिष्ट लुक में तो कोई बताना चाहेगा कौन से सेक्शन पढ़े हमने डोचार मिनिट जारा समय नहीं लोंगा मैं बस दो चार मिनिट में हमने इन बीष लोकों में क्या चर्चा कि कोई बताना चाहे गा कि है कि आज़ इस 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 अज़ देखा शबसे तला पुल से कमलों से बढ़े वे थे और दो आरका नगरी का कि अज़ देखे उसका अज़ दार कर लग लिए अब कौन से अध्य के बात कर रही हूं कि इसने का प्रस्थान तो दस्वे अध्य का क्या शिर्षक है महायों की प्रूब और दस्वे अध्य कहां अध्य का प्रस्थान युदिष्टिर के राज्य के बारे में वर्नन किया था एक से छेश लोकों में तो यह जो साथ से बीस में चीजे बोली है वो कौन से नगरी में हो रही है हस्तिनापूर में हो रही है अभी हम लोग द्वारका में पहुंचे नहीं है द्वारका में भगवान जो है अगले अध्याय में पहुंचेंगे शायद आप बहुत जगह से सुन रहे हो काफी हो सकता है कि आपने अन्यतर कें सुना है तो हस्तिनापूर की कि बात हो रही है निवासियों पर नगर पर word हुआ वह भगवान को यह सारी जो धश्याखलों कि देहत्यां कि द्रेखर 10 व 91 गमन का प्रभाव जो है वो साथ से बीश लोकों में बोला है ठीक है अभी देखिए भगवान जब जा रहे है तो इस प्रकार से हस्तिनापूर की स्त्रियां जो थी उनके अंतरगत भगवान के प्रति भक्ति के कारण प्रेम के कारण कुछ वारतालाब हुआ तो वो वारतालाब जो है 21 से लेके 30 श्लोकों में बोला गया है आप कह सकते हो प्रार्थनाएं या वारतालाब हस्तिनापूर की जुस्त्रिया है कौरवेंद्रपूरस्त्री नाम सर्वशृती मनोहरा जो 20 श्लोक है वो क्या कहा उस श्लोक में अन्योन्यमासित संजल्प उत्तम अश्लोक चेतसाम कौरवेंद्रपूरस्त्री नाम सर्वशृती मनोहरा जो जो संजल्प हुआ उत्तम बात हुई किन्वें कौरवेंद्रपूरस्त्री नाम जो हस्तिनापूर की स्त्रियां है सारी तो उन स्त्रियों के बीच में भगवान के गुंदान रूप जो सुंदर जल्प हुआ, संजल्प हुआ, और उन स्त्रियों को क्या कहा है, उत्तम श्लोक चेतसाम, बीसवे श्लोक की बात हो रही है, उत्तम श्लोक चेतसाम, जिनके रिधे में भगवान बस गया थे, उत्तम श्लोक चेतसाम, जो भगवान के, भगवा हो चुके थे तो इसलिए उनका जो संजल्प था उसे कहा है सर्वशृति मनोहर इतना सुन्दर गुंगान था भगवान का मानुशृतियों से भी ज्यादा मधूर ऐसा गुंगान पुरुश सुक्त श्ली सुक्त आदी से भी ज्यादा मनोहर क्योंकि उसमें डाइरेक्ट भग अगवान के गुंड सौंदर या अधिक वर्णन जो है वो किया गया है तो यह अंतिम्श लोग था वहां से आगे अभी 21 से 30 में इस संजल्प के बारे में बात होगी तो अभी हम लोग इसको देखते हैं ठीक है तो 21 वे श्लोग से हम लोग अभी चल्चा करेंगे आगे मैं मेरी स्क्रीन शेयर करणा अपलों के साथ देखें 21 वर्ष लोग सवय किलायं पुरुशापुरातनों या एक आसीद विशेश आत्मनी अग्रे गुणाय भ्यो जगदात्मनीश्वरे निमी लितात्मनिशिसुप्त शप्तिशू अनुमात पढ़िये महायोगी में कहने लगी जैसा हमें निश्ची क्रोप से स्मरन है यदी है वे जो आधी परमेशर है प्रकृति के गुनों की व्यक्त सिष्ठी की पूर्व वेही अकेले विद्नानते है शूंकी वे परमेशर है अतेयो सभी जियो उनी में लीन हुते है मानो रातरी में स्वय होयो और उनकी सक्ती रुब्व है तो इसमें आप देखिये मेरी स्क्रीन पर 21 से लेके 27 ये श्लोग जो है साथ श्लोग ये शांतरती वाली स्त्रियों ने बोले है शांतरती शांतरती मती जो स्त्रियाएं है शांतरती मती वाली मती मतलब आप समझते हो ना मती मतलब जिनकी शांतरती है ऐसे धना मती जैसे उस प्रकार से शांतरती वाली जो है वो स्त्रियाएं 21 से 27 लोग बोलती है शांतरती मतलब शांतरत जो पांच दस है उसमें से और 28 से लिके 30 जो है यह कौन सी यह माधूरिया रती वाली स्त्रियाएं बोलती है चीक है श्रिंगार रस या माधूरिया रस जिसे बोलते है वो स्त्रियाएं 28 से 30 लोगों को बोल रही है 21 से 27 जो है शांतरती वाली स्त्रियाएं बोलती है इस प्रकार से इसका श्रिलश जीव गोस्वामी ने अनलेस्स किया है जीव गोस्वामी बताते है इस प्रकार से तो हम लोग देखते हैं तो इसलिए 21 से 27 में तत्व की बाते हो रही है थोड़ी सी क्योंकि शांतरत्स में तत्व आदि की बाते होती रहती है और 28 से 30 में ज्यादा बाते है जैसे गोपियों की और फिर भगवान की रानियों की भगवान के सौंदर्य की जो माधूरिय का विशे है तो ये बात है दोनों स्त्रियां ही बात कर रही है कौरवेंद्र पुरस्त्रीना कौरवेंद्र जो कौरों के राजा है उनकी उनका पूरत मतलब हस्तिनापूर उसकी स्त्रियां ही बोल रही है लेकिन उसमें 21 से 70 शांतरतिवादी और 28 से 30 माधूर रतिवादी ये बात है ठीक है इसको नोट कर लीजिए जो भी इसको अच्छे से समझना चाहते है वो इस मैं कोई वी चीज नोट पैड पर लिखता हूं तो आप जानिए कि वो उतनी महतोपूर्न होती है कि आपने लिखने चाहिए कभी-कभी कुछ लोग ऐसे रहते हैं जैसे मानों शूतिधर की तरह कुछ लिखते ही नहीं और फिर कुछ बाद में याद आता नहीं है क्योंकि क लिखते जाएं मैं जो समझा रहा हूं बता रहा हूं उस पॉइंट को नोट करते जाएं कभी-कभी मुझे यह चीजे बतानी पड़ती है कभी-कभी मैं शायद बताओं भी नहीं लेकिन कुछ लिखा जा रहा है तो उसको निश्चित रूप से नोट कीजिए कि वो तो बह सवेश्टि की बाते होती है ज्यान वाइराग्य फरक बाते होती है ऐसी बाते होती है थोड़ी से यह विशेष्टा होती है शांत्रसकी तो इसलिए ये 21 विश्लोक में थोड़ा सा स्रिष्टी संबंधी भगवान का गुंडान है, चीक है? तो क्या बोला जा रहे दिखिए? दिखिए, भगवान का ऐसा सोंदर्य था, भगवान का ऐसा वहाँ पर तेज था, प्रभाव था, कि उस तेज प्रभाव के कारण बहुत सरी स्त्रियाएं इतनी विस्मित हो गई, अरे कि कितना सुंदर पुरुश है ये, भगवान कितने सुंदर है, भगवान का कैसा प्रभाव है ये, तो ऐसे विस्मित हुए जो स्त्रियाएं है उनको अन्य स्त्रियाएं शांतरस वाली ही स्त्रियाएं वो जो है ये बात कह रही है ये श्लोक कह रही है क्या कह रही है कि अरे यहां पर विस्माई मत कीजिए अरे आप विस्माई क्यों कर रही हो आश्चरे क्यों कर रही हो अरे ये तो वही तो है सवै किलायम पुरुशा पुरातनौ अरे वो तो पुरातन पुरुश जो है न वो तो यही तो है वो तो कोई साधरन पुरुष पुड़ी नहीं है ये तो साक्षात वही पुरान पुरुष है सवै किल पयम ये साक्षात पुरुष पुरातन है ये साक्षात पुरान पुरुष है भगवान है तो वही मतलब देखिए बात कि हम लोग इसको स्मरन कर पा रहे हमने सुना था ना इन स्त्रियों ने व्यास देव जी से सुना था शिलविशनाद चक्रोर्ती बताते है कि व्यास देव जी से इन स्त्रियों ने भगवान के बारे में सुना था कई स्त्रियों ने भगवान को कभी देखा था, कई नहीं नहीं भी देखा था, लेकिन गुंडान सब ने सुना था भगवान, तो उन्होंने जो सुना, वो समरन करके बोल रहे है वई, मतलब ऐसे बोल रहे है कि हाँ, हमें याद है, यही तो यह साक्षात पुरुष है, वो पुरातन पुरुष है, जो स्रिष्टी के प्रादम में, यह एक आसीद अविशेशा आत्मन, जो स्रिष्टी के प्रादम में, एक आसीद, एक मेव थे वो, और कोई नहीं था, स्रिष्टी के प्रादम में, केवल श्री कृष्ण थे, श्री कृष्ण मतलब यहाँ पे आप समझ रहे हैं यहां परमात्मा के रूप में बात हो रही है। और अविशेश आत्मनी, तो अविशेश कारत क्या होता है? जब इस स्रिष्टि के प्रारम में कोई प्रपंच नहीं था, सारा जो है भगवान के अंतरगत लयको प्राप्थ हो गया था, अविशेश उसको कहते हैं, निश्प्रपंच अवस्था कहते हैं उसको, प्रलय होता है खास करके प्राकृतिक प्रलय बोलते है उसको हम लोग देखें लिए उसको थादपरिया में तो जो भगवान है प्रारम में सृष्टिक केवल वही रहते हैं एक मात्र बाकी प्रकृति भी उनके अंतर समा जाती है जीव भी उनके अंदर समा जाते है और निद या एक आशिद अविशेश आत्मनी अग्रे गुणे भ्यो जगदात्मनीश्वरे तो ये कब की अवस्था है बाई निश्प्रपंच अवस्था तो बोला जा रहे गुणे भ्यो अग्रे जब गुण जो है न वो गुण हम लोग देखते हैं कि उनका क्षोब नहीं हुआ था गुणों का क्षोब होने के बाद गुणों की हल्चल होने के बाद सारा जो प्राकटे होता है ब्रह्मान का वो शुरू हो जाता है गुणों की गुणों के क्षोब के पूर्व कुछ नहीं होता है केवल भगवान होता है तब भगवान होता है और भगवान की अपनी श्रिष्टी के परिवेश में, श्रिष्टी के क्षेत्र में केवल भगवान, परमात्मा मतलब जो की महाविष्णु है उतने ही होते हैं। श्रिष्टी के परारम में वो जो है अकेला विद्यमान था, और जब इस स्रिष्टि का प्रलय हो जाता है तो भी वही अकेला विद्यमान होता है ये बात है जब प्रकृति का सब कुछ प्राकर्टे नहीं हुआ रहता है सारी शक्तियां सुपत रहती है तो उस अवस्था में ये एकमान व्यक्ति विद्यमान होता है बाकि कोई नहीं रह कि तो वही चीज जो है वह प्रलाई की अवस्था है और फिर जब सरजन होना सरजन होना है तो फिर भगवान प्रकृति पर द्रिश्टिपात करके सब एक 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 प्रकट करने लगते हैं पहले तो प्रकृति पे दृष्टिपात करके उस प्रकृति में गुणा और काल जो है और जीव जो है उनको डाल देते हैं लेकिन तो भी गुणों का क्षोब नहीं शुरू होता है जहां गुणों की हलचल शुरू हो गई तो वहां पे फिर वो प्रधान की जगह महत तत्व कहलाता है ये बात है तो ठीक है ये सब स्रिष्टि तत्वा आगे सिखोगे आप इतना यहां पे जानना है कि वो स्त्रियां क्या बोल रही है कि ये साक्षात वही पुरान पुरुष है है सक्षी क्या अश्चरिकी बात हो रही है तुमें कि ये कैसा सौंदरियर ये कैसा प् रहते हैं तो इसलिए स्वाभविक है ऐसे गुण ऐसा संदर्य ऐसा प्रभाव यह बात है यह बात जो है यहां पर बोड़ी है इस लोग का मुद्दा है कि दो अवस्थाओं में सृष्टी के प्रारम में सृष्टी और प्रलय इन दोनों अवस्था में केवल भगवान की वि हुआ कि देख आवे प्रभुपात का तात्परे देखते हैं रोम प्या के करते हैं इस द्रश्य जगत का विलय दो प्रकार से रहते दो प्रकार की बात करते तो आपको कौन्से दौप्रकार के प्रले नए है उपीजना प्रकार के प्रले मत्रपादा कर 227 हम्हाख एस त सभुझना प्रपार के यह पहुखे दोड़ी प्रकार के प्रले पारी जाए नीद जीने कमें हएवजमार है म Ambrando मथसमापा, भूपहऩाया है। चॉठार प्रले क्या होता है? जब जिवात्मा इस मुक्तों कर तो चार प्रकार के प्रले होते हैं प्रवपर्ची ज्यादा फोकस कर रहे हैं दो पे लेकिन चार होते हैं नित्य प्रले नाइमितिक प्रले प्राकृतिक प्रले आतिंतिक प्रले यह चार प्रकार के प्रले हो ले तो यह बाराविस्कंद में भागवत में नित्य प्रले यान 20 साल के रहते, 18 साल के तो लोग बहुत था, अपने बाल वाल स्वमारते रहते हैं, तो नित्यप्रले में थोड़ा रुकी है, नित्यप्रले से जल्दी ही बाल थोड़े सफेद होके, कुछ समय बात तो दिखने ही वाले नहीं है, कतम हो जाएंगा, नित्यप्रले, तो ये बात है, हरक्षन हमारी शरीर का विघटन हो रहा है, ये बात है, उसको कहते हैं नित्यप्रले, फिर उसके बाद में होता है नैमित्तिक प्रले, नैमित्तिक प्रले कहते है जब ब्रह्माजी की रात्री आती है, बारा गंटे का उनका दिन खत्म हो जाता है, और फिर ब स्वर्ग लोग जो है वहां तक के सारे लोगों का विद्वन्स हो जाता है विनाश हो जाता है उसके उपर जो चार है स्वर्ग लोग के उपर तो वो जो जनलोग तपलोग महर लोग जनलोग तपलोग सत्य लोग यह चार जो है वैसे ही रहते हैं बचे रहते हैं उसके नीचे नीचे से लेके पाताल तक सब कुछ विनाश को प्राप्त होता है सब कुछ जो है पानी में चला जाता है तो वो स्तिती होती है नैमित्तिक प्रले की तो ये नैमित्तिक प्रले हर ब्रह्माजी की रात्री में होता है तो फिर ब्रह्माजी फिर से प्रले होने के बाद दिन में ये सारा जो स्वर्ग से नीचे पाताल का विद्वन्स हो गया था उसको पिर से तयार करते हैं उपर वाले planets को कुछ नहीं होता, वो रहते हैं, बने ही वैसे, जो चार है उपर वाले, लेकिन नीचे जो है बचे हुए 14 में से, 14 भुवन में से, उपर के चार रहते हैं, लेकिन नीचे तो है ना इतने सारे, तो वो सब, उनका विद्वन्स होता है, तो वो हो गया है नेमित प्रलOOOO मतलब ब्रह्मा जी के आयूस खत्म हो जाती है, तो क्या हो जता है, सब कुछ खत्म हो जता है, सारे बुवन, 14 भुवन, सब कुछ ब्रह्मान्ट, सब सब ककुछ जो है महाविष्णू के शरीर में चला जाता है, जो जीव भगवध्धाम जाने के काबिन है, वो भग जब अगले स्रिष्ठी होगी तो फिर से वो बहार आएंगे महा विष्णों से तो महःविष्णों के शरीर में चले गए है लेकिन नहीं वह भगवान के धाम नहीं जाएंगे तो भी वापिस आएंगे वहां से क्यूंगी वह अवस्था प्राकृतिक प्रले की अवस्था है वो अत्यंतिक प्रले वाली नहीं है तो उसमें फिर सब कुछ उनके अंदर चला जाता है काल आधी आधी सब कुछ-कुछ नहीं रहता सिर्क माविश्मों कारण समुद्र पे लेटे रहते हैं इस प्रकार तो यह प्रकृतिक और अंतिम हो गया अत्यंत आधी तो यह सारे जो है उसको कहते है आप तंतिक प्रले मतलब एक्चुली भले उसको प्रले कहा जा रहा है वो वांचित प्रले है वो इट्स डिजारेबल लेशन वो तो चाहिए है हर एक को भगवान के धाम जाना चाहिए जीव उसी के लिए बना है तो वह अंत वाला प जगत का दो प्रकार का प्रले बताते हैं तो उसमें ये दो बता रहे ब्रह्माजी के अंत वाला नाइमितिक और ब्रह्माजी के दिन के अंत वाला नाइमितिक और ब्रह्माजी के आयू के अंत वाला प्रकृतिक ये दो बता रहे तो प्रवपाजी ये समझा रहे है कि इस जब बॉले होता है तो भगवान जो हेखकर कर के यह प्रक्रितिक प्रले की बात हो रही है क Gracie नैमितिक प्रले के वक्त तो ऊपर के चालड़ प्लाइनेट्स हो यह सब बने रहते हैं वो उसका कुछ विनाश नहीं हुआ रहता है तो इसलिए ये श्लोग खास करके प्राकृतिक प्रले की बात कर रहा है इसको समझे है क्योंकि वो एक एवा बोल रही है निश्प्रपंच अवस्था है वो तो निश्प्रपंच अवस्था जो है वो प्राकृतिक प्रले को ही लागो होती है उस वक्त भगवान छोड़ के कोई नहीं होता है इस जगत में ये बात है श्रिष्टि के इसमें तो प्रवपर जी इसी को समझा रहे है यहां पर कि भौतिक प्रकृति के तीनों गुणों के गतिमान होने के पूर्व श्री भगवान विद्यमान थे एक एवा आसी इस प्रकार से बोले और वो कारणार नौ में लेटे हुए थे और फिर जब उनकी सृष्टि की इच्छा हो जाती है तब आंखे खोल के दृष्टि बात करते है प्रकृति पर और फिर वहां से आगे जो सृष्टि परंपरा है वो प्रारंब हो जाती है ये वात है तो आगे देखिए प्रवपद इस प्रकार गोविंद अर्थाद भगवान कृष्ण महा विष्णू के भी कारण रूप है तो ये जो श्लोक है महा विष्णू का गुंदान कर रहा है देखा जाए तो बड़ चूंकि श्रीकृष्ण साक्षाद श्रीकृष्ण का ही महा विष्णू एक विस्तार है इसलिए वो स्त्रियां ऐसे बोल रही है कि यही तो है वो पुरातन पुरुष लेकि ने श्रीकृष्ण में अंतर्गुत है ना परमात्मा महा विष्णू इसलिए उस प्रकार से बोल रही है भगवान श्रीकृष्ण महा विष्णू के भी कारण रूप है तो देखे प्रावपत कहते आपस में वार्तालप कर रही इन स्रीयों ने निश्चित रूप से यहावाई इक सत्यक किसी प्रामानिक स्तुरूप से सुन रखा होगा वो किन से सुना था वो व्यास देव से सुना था यह श्रीपाद विष्णा अच्छा प्रवर्धिठाकुर बताते है कि व्यास देव आदि साधुओं से यह स्त्रियां हमेशा श्रीकृष्ण का गुनलान सुनती रहती थी तो इसलिए उनको ऐसी प्रार्थना करने की यहाँ पर कतिभा है आप सोचिए न वे तो ऐसे कोई स्त्रियां है वो बहुत कुछ वेद आदी में बहुत निशनात है ऐसी बात नहीं है लेकिन कैसे बोल पा रही है सब चीज़े क्योंकि प्रामानिक स्त्रोट से सुना है जो अच्छे से सुनता है प्रामानिक स्त्रोट से वो उसको बोल भी पाएगा इसको तत्वग्यान का जो आकलन है वो हो जाएगा तो वही इंस्तियों में दिखता है यहाँ पर क्यूंकि उन्होंने प्रामानिक स्थ्रोट से सुना था इस प्रतार से अंतमे प्रवपाजी यह चीज कहते है कि महःविश्णों के शरीर में जीवों का प्रवेश ब्रह्मा के एक सो वर्ष पश्चत स्वत्व हो जाता है प्राक्रतिक प्रवे की बात है लेकिन इसकार्थ यह नहीं है कि व्यप्तिकत जीव अपना अस्तित्वक हो देता है सिंपल जो है वो ये जो है ब्रह्म सायुज नहीं है या शरीद सायुज नहीं कहा जाता इसको ये तो वो प्राकृतिक प्रले नियाम के अनुसार वो अपना प्राकृतिक प्रले होने पर महाविष्ण में चला जाता है अगली सृष्टी की परंपरा में बाहर आता है फिर से कर्मा के अनमसार ऐसी वाद है तो इसलिए ये अस्तित्वक होता नहीं है अपना वो लएको प्राप्त नहीं होता है जैसे मायावादी लोग आदी कहते है पहचान तो बनी ही रहती है प्रवपत कहते है और जो ही श्री भगवान की परमिच्छा से दूसरी स्रिष्टी होती है त्यों ह सब्फिस सुप्त निश्ग्रियत जीवन को चोड़ दिया जाता है इससे अपने शदीर से उस रिष्टी में चोड़ दिया जयंकर प्रकृति में डाल दिया जाता है जिस्से वह अपने पूर्व Benjamin कारेगे त्षित्रों के अनुसार अपने कारियों को आगे बढ़ा तो देखे इसको सुप्तो थित न्याय कहते हैं सुप्तो थित इसको कहते हैं सुप्त उत्थित सोया था वो उठ गया तो सोया था उसके कारण कुछ कर नहीं रहा था ऐसे लग रहा था तो वैसे महाविष्णु के प्राकृतिक प्रले में महाविष्णु के शरीर में होना सु तो उसमें कोई कुछ करता नहीं है जीव जो है वो सुशुक्ति एकदम गहरी नीन में रहता है जब उठता है तो स्वाभाग अपने कर्मा के अनुसर फिर कार्य करने लगता है तो ये बात है, इसको सुप्तो थितन्याय कहते हैं उठने के बाद वेक्ति जैसे कारियरत हो जाता है सो रहा था तो निश्क्रिया था, उठ गया तो सक्रिया हो गया तो उसी प्रकाश से ये प्राकृतिक प्रले के बाद जिनका धर्मा बचा है, ऐसे जीव जो है वे फिर से सक्रिय हो जाते हैं तो इसलिए इसको लए नहीं कह सकते ये प्रवपाद जी समझा रहे है ये बात है, सुप्तो थितन्याय ठीक है, तो ऐसे ये भगवान जो है स्रजनात्मक शक्ति के सक्रियावस्था में आने के पूरो भी उनका स्तित्व था और प्रलय में भी उनका स्तित्व है प्रलय के परेवधी वे ऐसे एक मात्र भगवान है ये इन श्लोक में उन्होंने, इन स्त्रियों ने बोला ठीक है, तो देखिए इसी विचारधारा को वो चार श्लोक में कहती है उसको मैं लेके फिर कुछ प्रश्णुतर करूंगा चार श्लोकों के ऐसी विचारधारा इसको देखते है फिर आगे कुछ प्रश्णुतर करेंगी स्वजीव मायाम प्रकृतिम सिस्रिक्षतिम अनाम रूपात्मनि रूप नामनी विधित समानों नुससार शास्त्रक्रत चार शनातन बोइन प्रह अनुवात पड़े अप्सी ब्रग्वान ने अपने अउश्यरूप जिहोग को नाम रथा रूप प्रदान करने की इच्छा से उन्हें बवधी प्रपृति में मार्द दर्शन की अंतर्गत कर दिया है बवधी प्रपृति उनकी ही शक्ती से फुनह स्रिष्टि करने के दूश सक्षम होती है तो देखिए यह जो दूसरा श्लोख है वो श्रिपात शिर्व स्वाइन बताते है कि स्रिष्टि के प्राक यानि पूर्वों में भगवान थे स्रिष्टि के प्रले होने के बाद भी भगवान है अभी यह श्लोख बोलेगा और बीच में भी भगवान है अंत में है प्रारम में है और बीच में भी भगवान जो है इस रिष्टिक की स्थिती अवस्था में भी भगवान जो है किस प्रकार से कार्य करते है ये श्लोक बोट रहा है पिछले श्लोक ने जन्मा और प्रले की बात की इस श्लोक में स्थिती की बात हो दी जन्मादी कहते हैं जन्मस्थिती प्रले तो वो बात हो दी तो क्या बोला जा रहा है कि वही भगवान फिर से अनुससार यह यहाँ पर वर्भ है, क्रियापद है, अनुससार, अनुससार मतलब क्या वे जो है प्रकृति के पीछे चले गए, प्रकृति जो है उसको स्विकार किये ऐसा आर्थ होता है उसको या प्रकृति के अंतरगत जीवों को जो है वो प्रदान कर दिया, मतलब बेसिकर प्रकृति के साथ उन्होंने कुछ सलगनता स्विकार की, अनुससार का आर्थ होता है, लिटरली पीछे चले गए, किसी के पीछे चले जाना मतलब बोलते है अनुससार, उसको तो भगवान जो है उनकी प्रकृति क्या है निजवीर्य चोधिता, भगवान के ही वीर्य के द्वारा प्रेरित होती है, मतलब भगवान की शक्ति के द्वारा प्रेरित होती है, भगवान के दृष्टिपात द्वारा जो प्रेरित होती है, ऐसी उस प्रकृति को भगवान ने स्विकार किया स्वजीव माया मतलब क्या वो सारे जीवों को मोहित कर देती है जीवों की मोहिनी माया जो है वो सी स्रिक्षती जो कि स्रिष्टी स्रजन करने की इच्छा रखती है क्या स्रिजन करने की इच्छा रखती है सारे जीवों के शरीर स्रिजन करने की इच्छा रखती है भगवान की आग्या से माया तो शरीर उत्पन्न करती है सारे जीवों के वो प्रकृति को दिया गया है काम, है कि ने, तो ये स्री स्रिक्षती इसलिए कहा जा रहा है, अनाम रूपात मनी रूप नामनी, तो क्यों भगवान ऐसे अपनी प्रकृति को प्रेरित करते है, तो जो जीव उनके शरीर में बगेर नाम रूप के बैठे थे लए अवस्था में, सुशुक्ती अवस्था में, उनको अभी रूप नाम आदि प्रदान करने के लिए, उनके पिछले-पिछले कर्मों के अनुसार, ये देना चाहने वाले विधित समान, उन जीवों को जो की अनाम है, अरूप है, उनको नाम रूप प्रदान करने की कार किये, मतलब प्रकृती में वे जो है प्रविष्ठ हुए गर्वोदक्षाई विष्णौ आदि के रूप में भगवान, शास्त्रकृत, और उन्होंने शास्त्र भी निर्मान किया, कि जिससे सारे जीव जो है, वो कार्य करने का, किस प्रकार से धर्म का कार्य करना चाहि कि वो भी जाने, इन सारे जीवों को भगवान सिर्फ भौतिक रूप नाम नहीं दे रहे है, शास्त्र भी प्रदान कर रहे है, जिससे वे इस भौतिक नाम रूप से चूट सके, देखिए, काफी सारी चीजे बोली जा रही है इन श्लोकों में, थोड़ा सा तात्विक है, बट समझने का प्रयास कीजे, शास्त्र कृत बता रहा है कि भगवान सिर्फ जीवों को उस भौतिक प्रकृति के हवाले करके भौतिक रूप आदी नहीं दे रहे है, बलकि भगवान शास्त्र भी प्रदान करते है, कि जिसके द्वारा जीव जो है इस जगत से बाहर आ सके ऐसी बात हो रही है, तो क्या है इस मूल श्लोप, श्लोप का मूल प्रयोजन देखे इतना ही है, यह बताना चाहते है, कि कैसे भगवान जो है, इस प्रकृति के अंतरगत सारे जीवों को डाल देते है, क्यों? क्योंकि जीवों के कर्म के अनुसार उनको शरीर आदी प्रद यह नहीं होता है कि भगवान प्रकृति के बाद्य है, या प्रकृति के साथ भगवान का संपर क्यों हो रहा है, भगवान क्यों जा रहे है प्रकृति के पीछे? नहीं भई, भगवान प्रकृति से कुछ आदान प्रदान यहां पर इसलिए कर रहे है केवल क्योंकि जीवो शरीर आधी प्रदान करने भगवान का प्रकृति से कुछ समन्द नहीं है एसे ब्रिष्टिपात करते है भगवान प्रकृति पर भगवान तो अपनी औलो की सच्छिदान रूप में हमेशा विद्यमान रहते लेकिन नितुरक और जैसे पुरुष होता है कोई, पुरुष्ट्री के सायोग से फिर संतानुतपन्य होती है, तो वैसे भगवान जो है, यहाँ पर सायोग रूप से नहीं प्रकृति को देखते हैं, केवल दृष्टिपाद से, दृष्टिपाद से सारे जीवों को प्रकृति की गोध में डाल अहम Bijja Pradha Pita भगवान कहते न ऐसे तो यह जो महत है सारा वो योनी कहा गया और उसके अंतरगत सारे जीवों को भगवान ने बीज करके ड््वाल दिया है बीज Mrada Pita जो है वो भगवान है इस प्रकार से इतना ही इस श्लुक का यहांपर प्रयोजन है कि भगवान सारे जीवो को नाम और रूप प्रदान करने के लिए प्रकिती में उनको जुकू है जीव होते हैं जो कि शाश्वत रूप से अध्यात्मिक जगत में होते हैं और इस जगत में जो जीव होते हैं उनको नित्यबद्द कहते हैं ऐसे क्यों क्योंकि वे भाई ये जो जगत के अनादी काल से इस जगत में पड़े हुए है वे लोग और जब भगवान की कृपा होगी भक्तों की कृपा होगी तभी इस जगत से छूट सकते है नहीं तो फिर बहुत उनका छूटना almost impossible है, मुश्किल है ऐसे तो ये दो प्रकार के जीवों में नित्यमुक्त जीव आध्यत्मिक जगत के होते हैं लेकिन यहां जो नित्यवध्ध जीव है वे माया के प्रभाव में हैं अब बहिरंगा शक्ति जो है उसके प्रभाव में ये जो व्यक्ति है यहां पर दिखते हैं तो क्या परपस होता है प्रोपाजी कहते है कि परमपिता के प्रति उनकी विद्रोही मनोवर्ति को सुधारे यह जो भगवान के भगवान के विद्रोही मनोवर्ति है भगवान से स्वतंत्र होने की मनोवर्ति है उसको सुधारने के लिए ही माया शक्ति को प्रदान किया जाता है जीवों को माया शक्ति के अधिन किया जाता है तकि माया जो है प्रक्षपात्मिका, आवरनात्मिका, माया प्रताडित करती रहती है, तो उसके कारण जीव जो है कभी तो अपने सही रास्ते पर आ जाए, एक ओर से शास्त्रा आदी उनको बताते रहते है, दूसरी ओर से माया प्रताडित करती है, तो इसके कारण फिर हम ल परपस यह जो प्रयोजन है वो बताया जा रहा है भूय शब्द कुना-कुना का सूचक है अर्थात यह बताता है कि स्रिष्टी पालन तथा संभार की क्रिया श्री भगवान की बहिरंगा शक्ति से अनवरत चलती रहती है यह तो आप जानते हैं भूय मतलब भूत्वा भूत तो प्रवपत जी यहां पर क्या लिखते हैं देखिए यह शास्त्र की बात करते हैं अरे कृष्टा महामती देवी मताजी आप स्वयम को प्रुब्या म्यूट पर रखिए देखिए सभी जीव जो स्वाभाविक रूप से श्री भगवान के आंश है और मधूर संवन को भुलाए रहते हैं उन्हें बहिरंगा शक्ति के चंगोल से छूटने का अवसर पुना प्रदान किया जाता है और जीव की चेतना को पुनत जागरत करने हैं तो शास्त्रों की श्रिष्टी भी भगवान धी करते हैं तो देखिए भगवान का ये भाव है कि भगवान अगर कोई कहता है कि आरे ये जीवों को क्यों दुक देते माया के पास छोड़ के पहले तो वो जीवों की इच्छा के अनुसार ही हो रहा है दूसरा सिर्फ उतना नहीं करते कि माया के पास छोड़ देते जीवों शास्त्र देते हैं भक्त देते हैं गुरु आदि प्रदान करते हैं जिसके की द्वारा जीव जो है इन चीजों का शास्त्र भी देते हैं न भगवान ऐसे थोड़ी नहीं कि इस जगत में दुख देने के लिए छोड़ दिया भगवान में अरे वाई शास्त्र देते हैं भक्तों को भेजते हैं परमात्मा के रूप में आते हैं अर्चविग्रा के रूप में आते हैं गुरू के रूप में आ जगत में सब कुछ पूर्ण है अगर हमें कोई अपूर्णता लगती है तो वह हमारे पूर्ण जगत के अपूर्ण ग्यान की वजह से हो रहा है अब एक का दो गांप ऑफ इन कंपलिटक है यहिं बाद है इस जगत में ने के वह ना है तो पूरी विवस्ताय चूट ना है तो भी पूरी विवक्त बस विक्त्र चूट में कुछ ऐड़ मिरार शक्रत बोला जारा है और इस जगत में रहने की ववक्त है तो रही है फिर आप माया के चंपूर बोरा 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 बाद जो है बोली जा रहे है यहां पर ठीक है देखे प्रवपट जी यहां पर पंट में कहते हैं मुर्प तता भुलबकर्ट जी सदेव जूटे रूपो तथा जूटे नामों में वेस्ट रहता है आधुनिक राष्ट्रवाद ऐसे जूटे नामों तथा जूटे रूपों की चरम परिनति मनुष्य जूटे नाम और विध्या रूप के पीछे पालल बने रहते हैं यह बात है शास्त्रशोड के लोग जूटे रूप जूटे नाम इसके पीछे ही पड़े रहते हैं तो भग वत्वनेश्य सब्सक्री प्रशाच्ण सब्सक्रबर करें आगे सवायम यत पदमत्र सूरयो जितेंद्रिया निर्जितमात रिष्वना पश्यंति भक्त्युत कलिता मलात्मना नन्वेश सत्वं परिमाल्टुमर्वति अनुवत पढ़िए सुरेश्प्रभु इस प्रभु इस प्रभु इस प्रभु ये वे ही पूर्ण पुरुश्यत्म भगवान है जिनके दिवयरूप का अनुभाव महान भक्तों द्वारा किया जाता है जो सुद्रड भक्ती द्वारा तथा जीवन एवं इंद्रियों पर पूर्ण सैयम द्वारा भवतिक चेतना से पूर्ण रूप से विशिद्ध हो चुके है अस्तित्व को विमल बनाने का यही एक मात्र मार्व है धन्यवाद देखिए इसी शिंकला में आगे बढ़ते हुए वो उस्त्रिया कह रही है कि एक्चुली इन भगवान का दर्शन हमें जो यहां आज प्राप्त हो रहा है वो बहुत दुरलब है हां है कि नहीं स्रिष्टी के प्रारण में जो होते हैं स्रिष्टी के अंत में जो एक में विद्यमान है और स्रिष्टी की स्थिती में जो प्रकृति को जीवों को प्रकृति के अधिन प्रदान कर देते हैं जीवों को दे देते हैं वही उनका दर्शन ये जो लीला काल में हो रहा है हमें वो बड़ा दुरलब है ये तीसरे श्लोक में बोला जा रहा है कौन भगवान को देख सकता है किवल सूरी लोग जो है जो महान भक्तगन है विशेष जीव है ऐसे ही लोग भगवान को देख पाते है और हमारा यह सौभागय की हम देख पार ऐसा उनका कहने का भाव है कि इन भगवान को कौन देख पाता है कि मैंने कुछ दिस्टब कौन कर रहा है इतना है कब से मैं देख रहा हूँ कौन नहीं है में पर महामती देवी दस्ति ठीक है तो देखिए क्या बताया जा रहा है कि यह दर्शब जो हमें हो रहा है बहुत दुरलब है क्योंकि कौन भगवान को देख सकता है नॉर्मली देखा जाए तो साधारंतया भगवान को देखने का ये विदी है ये श्लोक बोल रहा है लेकिन अभी तो लीला काल है इसलिए हमें दर्शन हो रहा है ये बड़ी दुरलब चीज़ है ऐसे वो कह रही है क्या है ये साधारंतया भगवान को कैसे देखा जा सकता है तो ऐसे देखा जा सकता है जीते इंद्रया निर्जितमातर इश्वनह भक्ति उतकलिता अमलात्मना पश्चंती अरे देखो भगवान को तो सूरी लोग ही देख सकते है बहुत विशेश भक्ती देख सकते है जिनोंने अपने इंद्रियों पे पूरा सैयम प्राप्त कर लिया निर्जितमातर इश्वन जिनोंने अपने प्राणों पे पूरा सैयम प्राप्त कर लिया है प्राण मतलब आप सौचते हैं इंद्रिया और मन दोनों के उपर जिस जिनोंने पूरा-पूरा नियंतरन प्राप्त कर लिया और उतना ही नहीं भक्ति उत्कलित आमलात्मना जिनका जो मन है बुद्धी है वे पूरी तरह से भक्ति के कारण अमल हो गई है ऐसे लोग ही भगवान को देख पाते हैं लेकिन हमारा सौभाग्य देखो कि आज इस भगवान को हम हमारे सक्षत हमारे आंखों से देख पारे हैं ये कहने का भाव भाग्य है वो देखिए कि इतना दुरलब दर्शन जिनका है वो हमें प्राप्थ हो रहा है क्योंकि अभी जो है वो श्री कृष्ण नीला कर रहे है ये बात है इस प्रकात से उनका जो भाव है यहां पर कह रहे हैं तो इसलिए है सक्षी ननवेश सत्वम परिमार्ष्टु जो देख रही हो यही सत्वम परिमार्ष्टुम अरहती हमारी सत्ता को यह भगवान का दर्शन ही शुद्ध कर पाएगा परिमार्ष्टुम मतलब जो की परिशोधित कर देगा शुद्ध कर देगा तो यह सत्वम एश सत्वम यह जो भगवान है ना यही हमारी सत्ता को सत् परिमार्ष्टुम पूर्ण रूप से शुद्ध कर सकते है बाकि ये योग वगरा सब ये इदर उदर की चीजे नहीं मुद्दा क्या है कि ये भगवान का जो ये दर्शन है भगवान का चबी है यही हमें शुद्ध कर सकती है कैसे वो सक्षी को कह रही है मतलब बता रही कि एक्चुडी भगती का ही गुन हमें पुरा-पुरा शुद्ध कर सकता है ज्यान योग आदी जो है सम्यक शुद्धी नहीं प्रदान करते है ये विशे कई बार आएगा भागवत में भी ज्यान हो या योग हो उसमें व्यक्ति जो है बहुत प्रदा के साथ इंद्रियों को सयम कर लेता है लेकिन फिर भी उसके बाद में फिर से इंद्रियां उसकी जो है वो उसको डस लेती है जैसे कोई सर्प सर्प होता है वैसे लेकिन भक्ति ऐसा है कि जैसे विशेले सर्प के दाथी निकाल दी आपने वो जो भोग की मान सिखता है वो ही निकाल दी तो अभी उसके पास इंद्रियां है मन है तो भी उसका विशेयों की ओर नहीं जाएगा तो इसलिए ननु एश सत्वम परिमार्ष्टुम अरहती भई ये भगवान ही हमारी सत्ता को पूरी तरह से शुद्ध कर पाते है या इसका और एक अर्थ कहते है शिदर स्वामी की इसलिए एश सत्वम मतलब ये दृष्टुम अरहती न इसको हमारे सामने से जाने नहीं देन चाहिए हमने मतलब श्री कृष्ण चले जा रहे है ये उनका दर्शन उनकी छवी हमारे नजरों से जानी नहीं चाहिए ौँ ज़ो हम भी उनके साथ चले आईसे मानोस्थियां केह रहे है एक दूसरे को कि ये दृष्ण को सामने से जाने मत दीजी चलो चाहिए तो हम बीच लेंगे उन के साथ श्री कृिष्ण कई कौन इस दृष्ण को श्री क्रिष्ण के दर्शन को कौन जो है नाकार सकता है कौन उसका त्याप कर सकता है ऐसे बात बोली जाए ठीक है प्रौपा जितातपरे में क्या कहते गें जैसा कि भग्वत कःता है श्रीज भगवान केवल भटिमे सेवा द्वारा अपने वास्तविक अनि जा सकते यह उस अन्टिम लायं समझा नहीं जा सकता है यह बात बोली जाए देखे प्रवपा जिवधारन देटे इंद्रियों को निश्क्रिय बनाने है तो योग के कृत्रिम साधन सरवता निश्पल सिद्ध हुए यहां तक कि विश्वा मित्र मुनी सरिखे महान योगी के प्रसंद में भी है के ने विश् नुपुर के स्वर से ही पूरी तरह से विमोहित हो गए काम वासना से फिर उसके बाद में एक रंभा आई तो उसके वक्त क्रोध के वासना से बहुत प्रभावित हुए एक प्रोध से रंभा जो है उसको दंडित कर दिया और फिर उसके बाद में त्रिशंकु के वक्त मद से मद के कारण वे जो है पीडित हुए तीन बार उनका विश्व तीसरी बार तो विश्व के मित्र नहीं वो विश्व के अमित्र सिद्ध होने लगे नाम था विश्वा मित्र लेकिन विश्व के अमित्र मतलब शत्रू के रूप में सारा वो जो त्रिशंकु स्वर गए नीचे गिरने वाला था तो फिर भगवान ने उनको बताया कि भई ये सब चीजों में तुम मत पड़ो तुम भक्ति करो उसके पश्चात विश्वामित्र भक्ति मार्ग में लगते ये बात उनके इस प्रसंग से समझते हैं कि योग आदी मार्ग में जो कि श्री कृष्ण के संबंधित नहीं है अगर तो फिर उन सारे मार्गों में व्यक्ति को बहुत पीड़ा होती है इंद्रियस संयमादी प्राप्त करने को ये बात बोरी जा रही है लेकि जितेंद्रिया निर्जितमात दिश्वना उसके संब्द में बोला जार रहे है लेकिन एक शुद्ध-भक्त के साथ ऐसा नहीं होता कि कृत्रिम साधन से इंद्रियों को कारिय करने से रोका जाए अब भी तो उन्हें अज्रिया अच्छे कारियों में लगाय जाते तो भक्ति में इसे नहीं होता है बक्ति में हम क्या करते हैं, इंद्रियों को तो रखते हैं, लेकिन उनके सर्ग तो है, लेकिन सर्ग के विशले दात निकाल दी है, वैसे इंद्रियां तो है, लेकिन इंद्रियों से भोग की मान सिकता ही निकाल दी, अभी उस सांप को आप हाथ में लेके खेलो भी कुछ नही करेगा हूँ क्यों कि आपने उसके विशले दाथे निकाल दे तो वैसे भक्ति का मारत है इंद्रिया मन तो हम उनका उपयोग करते हैं लेकिन श्रीक्रिश्कन की सेवा में और उसी के द्वारा हम लोग भगवान को प्राप्त कर सकते हैं ये बात बोड़ी है ठीक है चोथाश्लोग सवाःयम सक्यनोगीत सत्कत्षो वेदेशु गुहेशु चभुहयवादि येकाईशो जगदातम दीलया स्रजत्य वत्यत्तिन तत्रसज्यते ऑनुमात पढ़िए शांति लता भक्ति मात चीहाप पढ़िए आनुमात पर वही श्री भगवान है जिनकी आकरशक तथा गोपनिय लिलाओं का वर्लन महान मक्तों द्वारा वैदिक साहित्य के गुयतम अध्धायों में हुआ है वे ही बवतिक जगत्ती सुरुष्टी पालन तथा संवार करने वाले हैं फिर भी वे उससे प्रभावित रहते हैं हरी किष्णा धन्यवाद प्रभुजी देखिए 24 वा श्लोक है तो इस श्लोक में क्या बोला जा रहा है तो इस श्लोक में बताया पिछला श्लोक बोला कि कैसे भगवान का दर्शन जो है वो बहुत दुरलब है और हमें प्राप्त हो रहा है तो इस श्लोक में बताया जा रहा है कि इन भगवान की जो लीला है कथा है वो बड़ी रहस्यम ही है वेदों में भी गुह्य भागों में बोली गई है सारे वेदों में नहीं बोली इतना सारा वेद तो कर्मकाण की वाते करता है लेकिन गुह्येशू वेदेशू सवायम सक्खी अनुगीत सत्कतो देखे ये वही भगवान है जिनकी कथाएं जिनके गुण जो है वो सरवत्र वेदों में वर्मित है लेकिन कहां पर वेदेशु गुहियेशु भई गुहिय वेदों में है वेदों के गुहिय विभागों में है आपको कर्मकार्ण में कौन सी कर्मकार्ण के शास्त्र में भगवान की लिलाएं थोड़ी न दिखे आपको पता होना चाहिए भगवान की लिलाएं कहां देखनी ? वेदों में तो कुछ-कुछ लोग रहते न बोलते चारो प्रकार के जो पृत्विज होते हैं होता, उध्गाता, अध्वर्यू, ब्रह्मा उन्होंने क्या-क्या कारिय करने चाहिए वे बताने वाले वेद है लेकिन तुमको अगर कृष्टा की लीला जाननी है तो उसी वेदों को पूर्ण करने वाला पूरनात पुरानम पूर्न करने वाला पुरान जो है उसमें देखो ने देखो कितनी लिलाएं है कृष्णा वो भी वेद ही है ना वेदों का ही भाग है पंचम वेद है इत्यास और पुरान को पंचम वेद कहते तो वो गुहियेशु वेदेशु गुहिय वेद में मतलब भागवत आदी में पुरानों में सात्विक पुरानों में गुहिय वादी भी जो अंतरंग भक्त है वे भगवान के इन लिलाओं का वर्नन करते है यह बात बोई जाड़ी व्यास आदी रिशी जो है वो गुहियवादी रशी है जो कि शुकदेव, व्यास, माइत्रे आदी जो श्री कृष्ण की सुन्दर सुन्दर लिलाओं का वर्नन कर रहे है लेकिन सरवत्र नहीं बोला जा रहा है वो आप जानी है कि गुहियवेद में बोला जा रहा है यह सरवत्र भी है लेकिन वो कैसा है वो छिपा हुआ है वो जो है डाइरेक्टली नहीं बोला है वो ऐसे बोला जा रहा है जैसे देवताओं के भी जब यग्यादी बोले जाते है वो ऐसा होता है जैसे भगवान के अवयव के रूप में उन देवताओं को देखा जाता है तो वो मानो भगवान के अवयवों का ही वहाँ पर गुंदान हो रहा है। ऐसा उसमें भाव होता है। लेकिन आपको डाइरेक्ट चाहिए तो फिर गुहियशू वेदशू ये बात बोली जारे है। तो ऐसे ये भगवान पुन्यश लोक है। उनकी लीला जो है वो गुहियवेदों में पाई जाती है। रहस्यागों में पाई जाती है। पुराणों में पाई जाती है। भागवत में पाई जाती है। ये जो विशे है इसको बताती है ये स्रियां और ये बता रही है। तो तो इस परकाच से यह वही एक गिमान है जो अपनी आतमदीला से, अपनी स्विछा से इस जगत को सर्जती, सरजन करते है, अवती मतलब क्या? रक्षा करते है और अत्ती, अत्ती मतलब खा जाते हैं, मतलब प्रले कर देते हैं, स्रिजती अवती अत्ती, स्रिजन करते हैं, रक्षा करते हैं, अत्ती मतलब खाते हैं, मतलब प्रले कर देते हैं, अपने में समा लेते हैं, लेकिन न तत्र सज्जते हैं, लेकिन आसक्त नहीं होते हैं उसमें, ये सब कर बते हुए भी उसमें फस्ते नहीं है बिलकुल, ये भगवान की दिव्यावस्था है, भगवान जो है। इसलिए ये बात पता होनी चाहिए, कभी-कभी लोग भी देखिया, ऐसे प्रशन पूछते हैं न, ए तुम लोग क्या है, तुम हरे कृष्णा वाले हमेशा अर्चविग्रह की सेवा सेवा बोलते रहते हो, कौन से वेद में लिखी है, अरे वाई, वेद में नहीं लिखी है, पुरानों में लिखी है, पंचरात्रों में लिखी है न, तुम को किस ने कहा कि उसको वेद में ही देखना है करके, वेद तो बहुत है न, वेद मतलब सारी ही चीज़ को वेद कहते हैं, वेद मतलब चार वेद, ब्राह्मार्न, आरण्या, कूपनिशर, समिता, आगम, पंच पुरान, इतिहास, कल्बस उत्राज, कितने सारे, कितने चीज़े हैं वेद में, तो वेद में डियोटी वर्शिप, अर्चिविक्रा की सेवा नहीं है, ऐसे कुछ मुर्ख लोगों का विधान रहता है, या वेद में श्रीकृष्ण की लिला कहां है, अरे वेद मतलब अगर त उसमें भी है, मुद्दा क्या है, कृष्ण की दिलांग को आपको गुहियेशु वेदेशु, इसमें देखना पड़ेगे, तो वही वेदों के अंग है पुरान आदी सब कुछ, इन फैक्ट, आज की घड़ी में तत्वसंदर बताता है, तत्वसंदर में आपमें से कुछ वक्तों ने सिखा होगा, पांच प्रतिशत, छे प्रतिशत भी वेद आज उपलब्द नहीं है, तो आप अगर वेद होता भी, तो पांच प्रतिशत, छे प्रतिशत उपलब्द है, उसमें क्या डूंडोगे? सिर्फ पुरान जो है, वो सव प्रतिशत उपलब्द है, बात है क्योंकि पूरान पूरे-पूरे मिलेंगे प्रचरत रूपत्वात आज भी प्रचार में है आज भी उसकी टिकाएं है वेद का क्या है सारा वेद पांच-शे प्रतिशत भी बचा नहीं सब कुछ लुप्त हो गया काल के प्रभौ से उसको देखके कौन क्या केसिस बना बाकि पिचानवे पत्ते पन्ने फट गए और फिर उस बुक में कोई बोल रहा है कि इसमें तो दिखता ही नहीं अरे पचानवे पत्ते उसके चले गए सब के सब तो क्या बात कर रहा है यह बात है तो वैसे ही वेदों का हुआ है आज की घड़ी परान जो है वो इंटक्ट व्याजदेव जी ने चार लाक सारे अठरा पुरानों को मिला के चार लाक्ष लोग संकलित किये थे आज भी वो चार लाक्ष लोग है उपलब्द है पुरे पुरे यह बात है तो इसलिए हमें इस चीज़ को जानना चाहिए कभी-कभी लोग ऐसे प्रश्ण पूछते हैं बाहर की दुनिया में भी प्रचार में अरे कृष्ण का गुनर राधा कहां है वेद में राधारानी कहा है वेद में बोलो ऐसे बोलते हैं आपकी राधारानी जो है आपकी परम हमारी परम स्वामिनी वो कहां भी बोले श्री कृष्ण की लिला कहां बोली है अर्च विद्र पुरान में ब्रहम पुरान में भरा पड़ा हुआ है तो राधा ही राधा है सरवत्र वत्र यह बात है चीक है इस प्रकारसे ये चार श्लोकों में ऐसा गर्णन करते हैं तो पहला श्लोक बता रहा है कि कैसे ये भगवान सृष्टी के आदी और अंत में विद्यमान दूसरा श्लोक बता दिया कि कैसे ये बीच में भी विद्यमान है और जीवों को प्रकृति के अंतरगत डाल देते हैं तीसरे श्लोक में बताया गया कि कैसे ये भगवान जो है उनका दुरलब दर्शन है लेकिन हमें आज प्राप्त हो रहा है और चौथे में बताया कि अगर इनको सम समझना है इनकी दीदा समझनी है तो गुहिएशु वेदेशु उस भाग में जाना पड़ेगा ठीक है तो ऐसे पहरे चार्श लोकों की यह थीम जो है यहां पर पूरी लोड़े ओके कुछ पूछना है इस पर आपको कि अच्छिए है कि सुकुमारी रंता माताश बोली जो हो जाता है दो भक बदाम चले जाते हुझना निए तस कि निए और विजली और वहगता से तो पूरी तरह से शुद्ध होने के बाद भगवान लीला चाहते थे नारद मुनी से चाहते है मतलब अभी भी नारद मुनी विद्यमान में इस पूरे अंतर तक इस ब्रह्माजी के पूरे अंतर तक नारद मुनी रहेंगे नारद मुनी के ही शरीर में रही तो नारद मुनी क तो भगवान चाहते थे कि नारद मुनी तो भगवान के नित्य पार्शत है बराबर है वो कोई साधन सिद्ध भक्त नहीं है नित्य सिद्ध भक्त है तो ये नारद मुनी का उपवरहन गंधर्व का रूप लेना और वहां पे फिर ब्रह्मा जी के शाप के कारण वो शुद्र परिवार में जनम लेना और उनकी माता का वो मृत्यों को प्राप्त हो जाएं ये सब लीला है ये भगवान कुछ दर्शाने के लिए भक्ति की महती दर्शाने के लिए दिखा रहे हैं ये सब कुछ लेकिन नारद तो नित्यपार्शन तो इसलिए उस पर्टिकुलर लीला के बले ही वे भगवान के द्वारा लाइको प्राप्त हो जाते हैं भगवान के अंदर गत चले जाते हैं लेकिन भगवान चाहते हैं कि इसके पश्चाद नारद अगले कल्प में वो नारद मुनी का शरीर धारन करके बाहर आए और फिर लीला ही लीला में प्रविष्ठ हो ज उसके बाद में जो शरीर मिला वो दिव्या आध्यत्मिक शरीर मिला हुआ है उसके पहले जो शरीर मिला हुआ है उस शरीर में बहुत इकता दिखाई जा रही है वो प्रकट रूप से वैसा नहीं हमें दिखाया जा रहा है वैसा कि उसमें कुछ बहुत इकता है उसमें आध्य मुनी के रूप में फिर है फिर तो वहां पे तो वह शरीर याध्यत में दे आपको पता होगा वो रावन जो है वो नारका पर जा रही है तो ऊछला quantum मेरा नारका करना। उन्होंने कादे एक हो बखवान विश्णूं की भक्ति करनी पड़े फिर मिलेगा। तो बुला रहे नहीं ने फिर मैरिस नहीं होगा। फिर यह बटी यह बात है। तो यह बात है। कि तेंक तूकरॉ गंगापति ने माई प्रूब बोली है अब आ रहा है तो जो लास्ट टेम आपने बुलत है कि टीका से पढ़ा रहे हैं और यह जो नौर्म जो पढ़ा रहे हैं तो फीटबेक लेंगे ऐसा करके बुलत है तो फीटबेक है कि टीका अच्छा था अच्छा ठीक है यह यूनिट के बाद में मैं फीटबेक लोंगा जो लोग ज्यादा लोग बोलते कि प्रवू दिखाईए और टीका भी थोड़ी आप बताते रहे हो बता तो रहे हो लेकिन टीका भी दिखाई तो फिर दिखाऊंगा चलेगा अभी तो मैं आपको बता रहा हूं श्रीदर स्वामी क्या कहते विश्वनाद जी क्या कहते जीवर्व स्वामी यह कहते अलेकिन दिखा नहीं रहा कुछ भी थोड़ा समय लग जाता है लेकिन यहीं बात थोड़ा यह ट्राय करके देखते हैं अगर ज्यादातर लो पूरी ठीका पड़ाता नहीं फड़ा फड़ा महत्वपूर्न मुद्धे पड़ा देता हूं तो देखेंगे इस यूनिट के बाद में लेंगे वो फीड़बैक यह दो तिन चैप्टर मैं इसे ही पड़ा हूंगा आप मुर्ट करते चलिए कौन से आचारे को कोट किया मैं कौन से आच चले बुता देखेंगे महायोगी प्रभू बोली हमारे समस्ता में तो यह पुरानों को यह पढ़ना है तो नहीं मिलते ना उपलब नहीं है कौन बोलता है नहीं पढ़ना चाहिए आप क्या बोलते पुरान पढ़ना है तो फिर लोग बोलते नहीं पढ़ना चाहिए नहीं नहीं पुरान है हमारे उपलब नहीं है ना हमारे समस्ता में तो दुस्तरी पढ़ना चाहिए तो क्या करना है देखे सबसे पहले तो पुरान भी पढ़ लेते हैं तो सब कुछ शिद्ध हो जाएगा इसके परेज आके अगर मानिये और जानकारी के लिए किसी को विष्णु पुरान आदी पढ़ने है तो पढ़ सकता है अन्यान्या जो भी अधिकृत अनुवाद है तो वो जो भक्त जानते हैं उनको उसको लेकर पढ़ सकते हैं साथविक पुरान पढ़ने में कोई आपती नहीं है विष्णु पुरान आदी वगरे लेकिन हमारा क्यों हो जाग है भागवत पुरान ही पढ़के नहीं होता अगर किसी ने बहुत अच्छे से पढ़ा है भागवत पुरान और कोई विशेश घटना विशेश लीला विष्णु पुरान से पढ़नी है वगर तो क्यों नहीं पढ़ सकता निश्चत पढ़ सकता है उसमें कोई आपती नहीं है वो भी ठीक है हम लोग साथविक पुरान पढ़ते हैं बाकि ज़्यादा ताम से एक राजसिक में उसमें नहीं जाता है लेकिन भागवत जो है उस पे आपका कैसा होल्ड है उसको सबसे पहले अच्छे पढ़िए उसके सिद्धान तच्छे से समझिए ने तो फिर कोई भागवत सिद्धान से कुछ अलग दिखा तो ब्रहमित हो जाएंगे यह बात है लेकिन जीव गोस्वामी बताते है इस चीज़ को कि पुरान जो है वो एकदम अधिकृत है पुरान और उसमें भी सात्विक पुरान और उसमें भी सबसे बढ़िया श्रीमन भागव सर्वप्रमान चक्रवर्ति ऐसे बोगत है उसको तो यह बात है ठीक है तो आपका भागवत का अध्येन बहुत अच्छा होने के बाद या कोई सेक्षन हो छोटा सा तो कुछ अधिकृत अनुवाद है उससे पढ़ सकते हो आप वैसे जानकार वक्तों को पूछिए मेरे को पूछिए अगर आपको को सेक्षन पर्टिकृलर पढ़ना है वागरा तो मैं बताता हूं कहां से पढ़ना चाहिए ठीक है सुरेश प्रभु बोली है अभी आपने विश्वामित्र का बारे में बताया है वह ब्रहमर्शी बन चुके है उसके बावजुद हम नॉर्मली वह जो ब्रहमर्शी बनने तक जो प्रय जो उनके जो स्टेजिस थे उसी के बारे में जदा उनके बारे में चर्चा होती है तो एक बार ऐसे ब्रहमर्शी बनने के बाद हो उनके जो दोश्वामित्र के नहीं हो रही है विश्वा मित्रक का जो मार्ग था उसके दोशों की बात होती है तो ये तो तारतम्मे में होता ही होता है ऐसी बात नहीं है कि इसका उहापव नहीं होता कहीं पर करके आप विश्वा मित्रक को कोई दोशी या उनका मज़ाख नहीं उड़ाना चाहिए वो जो मार्ग का अनुशिरन कर रहे थे, वो योग मार्ग या तपस्या का मार्ग, उसके उपर टीका होने चाहिए, यह बात है, ठीक है, तो अगर कोई एक है यह विश्वा मित्र है है हो हो करके, उनका अगर मजा को उड़ा रहे तो मूर्ख है वो दो, उसको समझ नहीं रहे लेकिन हम लोग क्या मोलते हैं, क्यों विश्वा मित्र का तीन-तीन बार पतन हुआ, क्योंकि भक्तिमार को स्विकार किया, तो वही विश्वा मित्र, फिर तो रामचंदर जी के गुरू बन गया है, ऐसे, तो देखिए, यह मुद्दा है, मारग के तारतम्य के दृष्टिक कि क्या बोला जाता है, क्या नहीं बोला जाता है, तो व्यक्ति विश्वा को अलग कीजिए, और व्यक्ति ने जो मारग अपनाया, ऐसे तो फिर आपने आजा मिल के बारे में भी बोलना नहीं चाहिए कुछ, लेकिन हम लोग आजा मिल का पूर्वा जीवन का अनलिसिस करते यह नहीं करते बाद में तो सिद्ध हो गया इतना बड़ा लेकिन क्यों करते पूर्वजन्म के उसके पूर्वजन्म का अनलिसिस क्यों क्योंकि उससे कुछ चीजे बताई जा रहे भक्ति-मार्व का हरी नाम का मात में प्रकट हो रहा है वैसे विश्वमित्र जी का भी है होता है और और विश्वामित्र को और फिर तो रामचंद्र जी ने उनको स्विकार किया, गुरु के दूप में, सक्षाद भगवाने, तो ये बात है, ठीक है? जन्यवाद प्रेण प्रुफ बली है, अब रुप आपके पता है, जो नमीटिक प्रोलेम होता है, तो फिर वो दस्त हो जाते हैं, उपर के चार रहते हैं, तो फिर वो दस्त भुवन के जो जीव है, वो कहां जाते हैं? गर्वदक्षाई विष्णु के बाड़ी में जाते है तब तो ब्रह्मा जी भी निद्रित अवस्था में ब्रह्मा जाते हैं ब्रह्मा जी के साथ जो सारे अन्यान्य पुत्र है वो भी गर्वादक्षाई विश्नु की शरीर में चले जाते हैं जो पिछले दिन में भी था, बाकी जीवों का शरीर ध्वस्त हुआ रहता है, अभी वो नया शरीर धरन करेंगे, क्योंकि उनके कर्म के आनुसर, ये बात है, ठीक है, और इसके जो चार प्रले आपने बता है, इसके अलावा कुछ और प्रले भी होते हैं, मतलब जिससे कि at the end of Kaliyugas, like, you know, water flooding, yes, देखिए, और एक प्रले होता है, वो प्रले क्या होता है, हर मनवंतर के बाद में प्रले होता है, लेकिन उसको कोई ऐसा विशेश नाम नहीं दिया गया है, हर मनवंतर के बाद भी एक प्रले होता है, वो भी बोला गया है, उसमें पृत्वी तक का जो ह है, वो पानी में चला जाता है, मरत्य लोक, पृत्वी जो हम कहते हैं, वहां तक का पानी में चला जाता है, हर मनवंतर के बाद होता है, श्रिपास शिदर स्वामी बताते हैं, ऐसा एक प्रले होता है, फिर योगा जब योगों में परिवर्तन होता है, तो योगा संध्या क के समय भी कुछ परजनने से आप लावित हो जाता है ऐसा कुछ वर्नन है लेकिन उसको एक बहुत बड़ा ऐसा प्रले करके शास्त्र में मतलब कुछ आलग नाम वगरा नहीं दिया है लेकिन मनवंतर के पाद भी प्रले होता है जेव गोस्वामी बताते है शेदर स्वामी बत मैं देख रहा हूं कि काफी प्रशन हो रहे हैं तो अभी आप साधे आट के बाद पूछिए नहीं तो फिर मैं आगे ही बढ़ना ही पाऊंगा है हम लोग ने साधे साथ को शुरू किया तेईस मिनट मैंने प्रश्णतर किया अभी आप रुके आपके प्रश्ण को रखिए साधेट बज़े पूछिए अरे पुछिए अरे पुछिए तो इस प्रकार से चार्श लोग बोलने के बाद में प्रवपाची का ताथपरे शायर इस पर हमने देखा नहीं है तो उसमें खास करके लीला जो है श्री कृष्ण की तो प्रवपत क्या के बोलते हैं देखिए वेदान सुत्रया उपनिशदों में उनकी लीलाओं के गुहियामशो का संकेत पातर हुआ है वेदान्थ में या उपनिशद में लिलाओं का संकेत मिलता है केवल ज्यादा नहीं बोला है क्योंकि उपनिशद तो ज्यादा तर क्या बताता है कि कैसे भगवान का बहुत एक रूप नहीं है ये बताता है लेकिन कैसा रूप है य तो पुरान बताते है या वेदान्त बताता है थोड़ा बहुत संकेत करता है लेकिन में ले तो पुरान बताते है पुरानों में वर्नन है भगवान का रूप क्या है तो क्या नहीं है ये उपनिशद बोगता है लेकिन क्या है वो पुरान बोगता है और उसमें भी खास करके भागवत पुरान तो यह बात है तो इसलिए जब उपनिशदों का वर्नन होता है उसमें रूप नाम गुण इत्यादी को इस जगत से भिन्न बोला गया है तो फिर कभी-कभी अलप गुद्धिवाले लोग निराकार मानते बैठते हैं भगवान को कितने सारे लोग है ऐसे इ एक निराकार है एक निराकार हुब आप यी निरंकार हो निराकार हो यह सब चीज़ें जो बोली जाती है सब कुछ वो क्या है कि थे वलुक स्थक्रणों K, पड़ लिया ना आगे बढ़ा है नहीं तो आगे पुरानों का कौन पढ़ेगा तो का अजित करें इसके बज़ए से ऐसा हो जाता है यह सब निम्हकीम है यह आधे हकीम ऐसा आधे हकीम मतलब क्या निम्हकीम खत्रा ही जान के लिए बड़े दुश्मन बन जाएंगी तो वैसे है आधे वेद पड़े हुए लोग वो निराकार भगवान है ऐसे कुछ सत्य बोलने लगते हैं अरे भाई लेकिन तुने सब कुछ वेदों का जो अलग-अलग विभाव है उसको देखा किया तब कुछ निश्कर्ष पर आना उचित रहता है यह बात इसलिए उपनिशाद वेदान्त पढ़ने वाले लोग प्राया आपको दिखेगा कि वो निराकरवादी बन जाते इस प् अजिए तर्मेनत मों धियों दिपाः जीवंती तत्रेश ही सत्वत अखिद धत्य भगं सत्यम्रितं दयां यशो भवाय दूपानि दधत युगे-युगे अचिंते बल्रांपरो पड़ी हाव करीजिशना चिंते बल्रांपरो प्रशाशक तमोगुण में इस्थित पश्रों की तरह रहते हैं तो श्री भगवान अपने दिव्य रूप में अपनी परम शक्ती सत्य को प्रकट करते हैं श्रदालू पर विशेज दया दिखाते हैं अधभुत कारिये करते हैं तथा विबिन कालो तथा युगों में आवश्यक्ता अनुसार विबिन दिव्य रूप प्रकट करते हैं तो देखिए ये ये श्लोक अभी स्त्रियाएं क्या बोल रही है शांतरतिवादी स्त्रियाएं बोल रही है कि भगवान के आवतार का प्रयोजन क्या होता है क्यों भगवान इस जगत में अवतार लेते है, क्या प्रयोजन होता है, ये चीज जो है इस श्लोक में बता रही है, देखे मैं हर एक श्लोक के प्रारभ में आपको उस श्लोक का प्रयोजन बता रहा हूँ, इन चीज़ों को आप नोट करते जाएगे, कि क्या प्रयोजन से य जैसे कुंति महरानी हो या फिर अन्यान्या तब मैं बता भी देता हूं आपको कुछ डॉक्यूमेंट भी बना के दे दूँगा लेकिन कुछ-कुछ उतनी प्रसिद्ध प्रार्थना ही नहीं है तो बस समझा रहा हूं आपको हर श्लोग के प्रारभ में जब उस श्लोग का प कि भई इन भगवान के नाना उतार का कारण बोला गया है इस श्लोगों में तो क्या है कारण वो यदा ही अधर्मेन तमोधियों डपा जीवन्ति तत्रेश ही सत्वतह किदर जब अधर्म के कारण तमोगुन से जिनका पूरा बुद्धी व्याप्त हो गया है ऐसे राजा त जीवन्ति मतलब जीते है कैसे अधर्मेन कौन तमोधिया अंद्रपा तमोधि वाले बड़े तमोगुन में जो जिनकी बुद्धी पूरी-पूरी तरह से तमोगुन से लिप्त है ऐसे राजागर्ण जब अधर्म से जीते है तब ये भगवान क्या करते है युगे-युग तो ऐसे उन राजाओं का ऐसे भूभार वाले उन राजाओं का भूभार हरन करने के लिए राजाओं का विनाश करने के लिए भगवान जो है यूगे यूगे रूपानी दधत हर यूग-यूग में रूपधारन करते हुए धत्य, धत्य मतलब क्या प्रकट करते है, क्या प्र करते हैं सत्य को प्रकट करते हैं रुतम को यहां पे लिखा है सकारात्मकता रुतम मतलब यथार्त उपदेश करना उसको कहते हैं रुतम भगवान आते है और यथार्त रूप से उबदेश करते हैं जैसे कपिल आदी हो यथात रूप से उबदेश करके चले गए तो वो रुतम कहते हैं दया को प्रकट करते हैं यश को प्रकट करते हैं अद्भुत कार्यक अलाब भद्वान के तो ऐसे रूप धारन करते हुए इन गुणों को प्रकट करते हैं ऐसा वो वायक जीवों के कल्यान के लिए, जीवों के पालन के लिए रूपधारन करते हुए इन गुनों को प्रकट करते हैं. कौन से गुनों को भग, सत्यम, रितम, दया, यशर ये सब चीज़े प्रकट करते हैं. ये उनके अवतार का प्रयोजन है, मतलब देखिए वही है परित्राना ये साधुनाम वाला भाव, विनाशारिच दुष्प्रताम वाला भाव, जब ऐसे तमोधिय अंद्रपः, ऐसे तमोगुनी राजा सब जगह हो जाते हैं, जीने लगते हैं, अधरम से उत्पात करते हैं तब उनके विनाश के लिए भगवान आते हैं, वो क्या है, वो विनाशारिच दुष्प्रताम पर इस चीज बोली जा रही है, और फिर आते हैं तब सुन्दर सुन्दर रूप लेके आते हैं और गुन प्रकट करते हैं, सुन्दर गुन जैसे वैभाव, सत्यता, विशेश दया, अभुतकार्य, यशः आदी उन सब को प्रकट करते हैं, यह बात यहांपे इस लोग में बोली गई, ठीक है, तो देखे, इसमें प्रभुपाजी क्या कहते हैं, प्रभुपाजी कहते हैं शुरुआत में, पहले तो प्रभुपाजी कहते हैं, कि वो अधर्म क्या है, इसकी बात करते हैं. भगवान की अनुमती बिना कोई भी व्यक्ति, किसी दूसरे व्यक्ति या पशु के अधिकार पर अतिक्रमन नहीं कर सकता है. इशावास्यम एदम सर्वं, यदकिंचे जगत्याम जगत्याम जगत्याथ, ये पहले पारग्राफ में बोला है. तो जो इसक पालन नहीं करते न, वो अधर्मा है. ऐसा प्रवपाजी कह रहे. अधर्मेन श्लोक में शब्द था न, अधर्मेन. तो उसके लिए प्रवपाजी ने पहले बात की, कि भाई, क्या है अधर्मा? तो ईशावास्यम तत्वन को पालन न करना, उसको कहते अधर्मा. तो कोई भ व्यक्तिके अधिकार पर अतिक्रमन नहीं कर सकता है, नहीं करना चाहिए. लेकिन क्या हो जाता है? समय समय पर बहुतिक प्रकृतिके नेमनगुन, तमोगुन के प्रभाव से, राजा तथा प्रशासक बिना किसी ज्ञान तथा उत्तरदायत को के सब्तार उड़ हो जाते है और ऐसे मूर्ख प्रशासक अपने व्यक्तिकत स्वात के लिए पशू की तरह रहते हैं, अधर में जीवन्ती, प्रभपाद कहते हैं, पशू की तरह जीता है, लिटरली जैसे तमोगुन में पूरा-पूरा लिप्त कोन रहता है, पशू तो रहता है, तो इसलिए प्रभप उस वक्त, यह बात है, प्रवका जी कहरें, आज की कतारिक में भी देखी, मानव समाज में भाई भतिचावाद, घूस, धोका धड़ी, मारा मारी, तथा इसके कारण दुर्भिक्ष, रोग, युद्द, सब जानते ही आप, आज की घड़ी में कितना राजनेता क्या-क्या क कर रहे हैं, महराष्टर में तो आप सब परिचित ही हो, क्या कुछ नहीं हो रहा है, कितना भरष्टाचार, कितना यह सरवत रही, कहां कम, कहां ज्यादा, लेकिन यह बात है, तो, यह ऐसी स्थिकी है कि जहां पे सब कुछ तमोगुन के कारण, आप लोग देखते हैं, ऐसे कलियुक में भगवान आउतार लेते नहीं, भगवान जो है वो, कलिकाले नाम रूपे कृष्णा वतार, या आते हैं तो छन आउतार के रूप में आते हैं, है कि नहीं, महाप्रभु जो है, कलियुक में लीला आउतार नहीं होता है, भगवान का, कलियुक में केवल भगव निलाउतार नहीं होता है शक्तेवेश्छा उतर होते है लेकिन जब महाप्रभु आते है तो वह विशेश कि ब्रह्मा जी के दिन के साथवे जो चतुर्यूग है उसके द्वापारयूग में एक विशेश भगवान स्वयम आते है और उसके बाद चैतने महाप्रवों आते हैं, वो छोड़ा ना, तो कोई भी कलियोग में लिला उतार होता ही नहीं, भगवान, तो ये बिनाशायच दुश्कृताम, धर्म समस्था अपनारता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि कलियोग में भगवान उतार ही नहीं लेते हैं, त्रियोगी ये कलियोग अगर आपने छोड़ा ना, 28 वे दिवे युग का, उसके बाद में जो कलियोग का भी आवतार होता है, वो भी शक्तवेश ही होता है, मतलब चैतन्या महाप्रभू छोड़के, अन्या, चतुर युग में, कलियोग में, जो नाम प्रचार संकीतन करने वाले आव अवतार है भगवान के, वो भी जीव ही होते हैं, वो साक्षाद भगवान नहीं होते हैं, लेकिन भगवान चैतन्या महाप्रव ही साक्षाद भगवान है, जो ब्रह्मा जी के एक दिन में एक बार आते हैं, तो कहने का मेरा तात्परी ये है, कि कलियोग में ये जो विनाश प्रभ्रमाजी के एक दिन में एक बात है ठीक है प्लेकिन अन्यान्या युगों में लिला उतार करके भगवान ये बात करते हैं परित्रानाय साध्वनाम विनाशायश दिश्कृतामाद तो जब भगवान आते हैं तो भौतिक गुणों से रंचमात्र भी प्रभावित नहीं होते हैं प्रभवबद जी बोलते हैं तो ये क्या बोला जा रहा है श्लोक में देखिए ये शब्द बोला जा एक्चुलि ये सत सत्वत अहां विशुद्ध सत्वत अहां आप श्रिधर स्वामी की टीका पड़ोगे तो तुरंत उस सत्वत अहां को क्या कहते हैं विशुद्ध सत्वेन वो सत्व गुण की बात नहीं करते हैं विशुद्ध सत्व की बात करते हैं तो इसी को प्रवपाजी ने तात परिय जानरे आगे ऊब करते यह कौन से अंग को बोला मिझे यह बोला है धटेगिए यह थोड़ेत देइ शॉते कुझ अलगिक करते है अधुत करते है इसी बात पर प्रफबाद जी बची हुई टीका लिख दिये अपनी सारी जिसको श्लोक समझता है उसको सब समझता है कि तात्परी में क्या लिखा है कहां से आया कौन से मुद्दे से है यह बात है जब वे उतरित होते हैं तो अपनी परम सप्ता सिध्ध करने हैं तो अलौक की कारिय करते हैं जिसे रावन हिरन्यक्रशिक्व कंस जैसे लोगं को गंड कर देते हैं दंडित कर देता है श्री रामुतार में भगवान हिंद माहसागर पर सेटु बांते है और हमारी श्री कृष्ण का तो क्या कहना वो तो पूतना अगासूर शकतासूर जैसे असूरों का वद Cum कुछ दिनों के है तब ही कर लेते हैं। ना चंक्रमने ना चांच्छति कि अनुवात पढ़िए जैश्टिराधमाताजी प्रेक्रिश्ण प्रक्ष्ट ओ यदुवांश कितना यशश्री है और मतुरा की भूमी कितने पुन्यमाई है जहां समस्त जीवों के परन्नायक लक्षमेपती ने जन्म लिया और अपने बच् प्रण किया है तो अभी तेखिए 26 वे श्लोक में क्या हो रहा है 26 वे भगवान जो है उनकी नगरी का गुंदान हो रहा है विश्वात चक्रोर्ति कहते हैं जैसे पिछले श्लोक में भगवान के आने के प्रयोजन के संदर में काल की बात होगी काल काल देश पात्र होता है तो काल की बात होगी कब भगवान आते है जब जब यह ऐसे सब राजा लोग तमोगुन से अधर्म से जीते हैं तब इस लोग में विश्वात चक्रोर्ति कहते हैं देश की बात हो रही है क मतलब की भगवान जिस जगह में आते हैं आधार की बात हविए हुआ देश की तो आगे आएगी वो सब कुछ जो है वो पात रहो गया और फिर अंत में देश की भी बात होती है मतलब कौन सी स्थान पर आते हैं तो जैसे की द्वारका जैसे की मतुरा व्रंदा वान ये इस परकार से तो ऐसा एनलिसिस जो है विश्वांद चक्रवज ने किया है या फिर शिदर स्वामी के आगे बढ़ रहे हो तो शिदर स्वामी क्या कहते है कि देखिए बोलते हैं कि अभी पांच लोग मतलब 26, 27, 28, 29, 30 ये भगवान के लीला से संबंदित इस जगत की जो चीजे है इस जगत का स्थान इस जगत का वंश ये जो है इसका वर्न बचे हुए पांच लोकों में हो मतलब भगवान की लीला से संबंदित स्थान, भगवान की लीला संबंदित वंश, भगवान की प्रियाएं, भगवान की रानियां इन सब का गुंदान बचे हुए पांच लोकों में हो रहे हैं ऐसे शिदर स्वामी कहते हैं श्री कृष्णा उतार से संबंदित चीजों का पांच लोकों में गुंदान हो देखें और ये जो मधुवन है मतुरा है वो देखें कि कितना ये पुद्व्यतम है ये जगह ये यदूं का कुल हो या ये मधुवन जो है ये भूमी कितनी पावन है, कितनी पुन्यतमा है, शलाग्यतमा है, प्रशन से नहीं है क्यों यदेश पुमसाम रशवा श्रीयपती क्योंकि इसी जगह पे जो पुमसाम रशवा परमपुरुष भगवान श्रीयपती लक्षमी जी के पती श्री कृष्ण वे क्या करता है हम बोलते हैं कि अपने जन्मा आदी लीदाओं से कारियों से इस भूमी पर विचरन से चंक्रमने चांचती इस भूमी को पूजित कर दिये इस भूमी को पूज्य बना दिये इस भूमी को सत्कृत कर दिये अंचती समझे ले ना अंचती का क्यारत होता है अंचती मतलब जिनोंने इसको पूजय यती पूजित कर दिया सत्कृत कर दिया कैसे स्वजन मना अपने जन्मा से और दूसरा चंक्रमने न और साथ ही साथ अपने गमन से विचरन से अपने बैसिकरी लिलाओं से और जन्मा स जमेदिव्रा, तो इस भूमी को जिन्नोंने पूर्जतम बना दिया, सत्कृत बना दिया, तो कितना विशेश है यह, इसे जो है यहां पर कहने का उनका प्रयोजन है, तो यह मतुरा कि भूमी और यह यदुकुल, यह सारे जो स्थान है यह यह जो सारे पात्र है, यह बहुत है तो इसमें पात्र भी है यदुकुल पात्र हो गया और मधुवन देश हो गया दोनों चीज़े है तो यह बात है तो भगवान जो है इस प्रकार से अपने लिलाउं के द्वारा इस भूमी को कितने पावन कर दिए है यह बात बोली जा दिया धन्य। धन्य है ये श्री कृष्ण ने जन्म लिया, धन्य है ये मधुवन, मथुरा, व्रंदावन, आदी, सब कुछ कि जहांपे श्री कृष्ण अपने विचरन के द्वारा इस भूमे को पावन कर रहे है, ऐसे वो बोल रही है, चीक है, तत्परे देखिए, प्रवपत, श्री भगवान अपनी अचिनते शक्ति से किशी विशेश परिवार्य स्थान में प्रकट होते है, तो अभी देखिए, प्रवपत क्या कहते है, भगवान का जन्म सुर्योदय तथा सुर्यास्त की तरह होता है, सुर्य पूर्विक्षितिज में उदय होता है, लेकिन इसका आर्थ यहां नहीं होता, कि पूर्विक्षितिज उसका जनक है, तो सुर्योदय तथा सुर्यास्त से भगवान का जन्म तथा भगवान का आविर्भाव और अप्रकट होना उसके साथ तुन्ना की गई क्या प्रयोजन है ये इस लोग से क्या संबन्द है इसका मुद्दे का तो देखिए ये बड़ा ग्रामेटिकल सेंस में ग्रामेटिकल मतलब वयाकरन दृष्टी से व्याकरन दृष्टी से सम्मन जोड़ा गया है प्रभुपाद जीने ताथपरिय में ये मुद्दा लाने का क्या कारण है उसको बोला नहीं है लेकिन ये विश्वनात सक्रवर्टी की टीका से लिया है जानते हो भूतकाल के प्रयोग कैसे रहते हैं अलग रहते हैं लिटलकार के या लंगलकार अंचती वर्तमान में तो विश्मात चक्रवर्ती ये प्रश्णा उठाते हैं कि ऐसे क्यों बोला कि धन्या है ये यदुकुल, धन्या है ये मधुवन जिसमें हमारे श्रीकृष्ण जो है वो अपने जन्मा तथा अपने गमन के द्वारा अंचती इस भूमी को पुन्यतम बना रहे हैं वर्तमान काल बना रहे हैं बनाते हैं ऐसे कि उन्हें बोला कि जन्हों ने इस जगत में जन्म लेके और इस स्थानों पर विच्रण करके इस भूमी को पुन्यतम बनाया बनाया की जगह बोल रहे है जो बनाते है या बना रहे है तो क्या मुद्दा है यहाँ पर वर्तमान निर्देश से भगवान की लीला नित्य है ये बात कही जाए श्री कृष्ण की हर लीला नित्य है आज भी भगवान जो है इस मतुरा में इस वरंदावन में अप्रकट रूप में ये लीलाएं कर रहे है ये बात बताने के लिए प्रवपाद नहीं ये सारा मुद्धा उठाय ता परियका कि उनका जन्मा उनकी लीलाएं सुर्योदैता सुर्यास्त में होती है जैसे ही एक लीला खत्म हो जाती है प्रकट रूप से तो अप्रकट रूप से विद्यमान होती ही होती है लेकिन अन्य किसी विश्वा में प्रकट रूप से भी विद्यमान हो जाती है दो प्रकार से होती है लीला है देखे ऐसा होता है यहां पर मथुरा विरंदावन में जब उनकी अप्रकट लीला खत्म होती है तो सारी लीलाएं अप्रकट रूप में फिर विद्यमान होती रहती इसी जगह पर और अन्य कोई विश्व में प्रकट रूप से विद्यमान होत ये बात है, तो ये नित्यता बताने के लिए प्रवपज ने ये मुद्दा उठाया, शायद आप इसको पकड़ नहीं पाते थे, अंचती से आया है वो वर्तमान निर्देश के कारण, नहीं तो फिर भूतकाल का प्रयोग होना चाहिए था, इसलिए भगवान के लिला नित्य है, ये समझायता है, ठीक है, आगे, यदि कोई भगवान के दिव्या जन्मा तथा कर्म के मर्मा को तात्विक रूप से समझ लेता है, तो वह तुरंत मोक्ष पा लेता है, तो ये तो जानते हैं, आप जन्मा कर्मा चाहिए जन्मा कर्मा चाहिए एवं योग योगे, यदि भगवान के जन्म तथा कर्म की दिव्य प्रकृति को जान लेने मातर से सरंता से मोक्ष मिच सकता है तो फिर जिन लोग ने उनके पारिवारिक सदस्य के रूप में या पडोसी के रूप में भगवान का संग किया है उनके भाग्य का क्या क्या है तो प्रवपाजी अंत में कई मुत्यन्याय लगाते हैं, बोलते हैं कि अगर जन्म कर्मच में दिव्यम जानने वाला अगर भगवान के धाम को प्राप्त करता है, तो फिर भगवान के साथ जो दिला किये, उठे, बैठे, खाए, पिये, वो यदुकुल या भगवान के प्रे आग्य तमाम, क्या वो यदुकुल शलाग्य है, कितनी प्रशंसा करें उसकी, कि जिसके, जिस कुल में साक्षात श्रीक्रिष्ण जो है, जन लिये और ऐसे सुन्दर सुन्दर लिराएं कि ये बात बोले जारे, चेक है, आगे, अहो बतः्स्वर्यसस्ति रसकरी, कुशस्थली पुन्या यशसकरी भुवा, पश्वंति नित्यम यदनो ड्रहेशितं, स्मीताव लोकं स्वपति स्मयत्रजा, प्रिश्न नाम प्रव अनुआ पढ़िए, जन दि, ओके ठेक है रुख मेरे वल्लब प्रवाब पढ़िए रेकृष्णा निस्तंदे यह कितना अस्चा रिचनक में कि त्वारका ने स्वर्ग की अस्थ को पराजित करके पुस्वी की पुसिद्धी को बढ़ाया है द्वारका की निवासे समस्त जीवों के आत्मा भगवान स्वरी क्रिष्णा का उनके प्रिय स्वरूप में सड़ैवा दर्सकन करते हैं स्वी भगवान उन पर दिश्टिपात करते हैं और अपनी मुस्कान भरे चितवन से उने स्वतार्थ करते हैं तो देखे वही देश और पात्र का गुंगान चल रहा है इस लोग में भी अहो बता स्वर्यशस तिरसकरी अरे भाई स्वर्ग के भी यशका तिरसकार कर देती है ऐसी वो द्वारका ऐसी वो कुशस थली कुशस थली कहते हैं द्वारका को तो क्या है बोला है स्वर्यशस तिरसकरी स्वर्ग के भी यशको जो तिरसकरित कर देती है मतलब इतनी द्वारका नगरी दैदिप्यमान है वैभोशाली है कि वो स्वर्ग भी उसके सामने फेका बढ़ जाता है ये बात है स्वर्ग के भी यशको उसकी भी महत्ता को जो तिरसकरित कर देती है मतलब छोटा बना देती है ऐसी वो कुशस थली क्या द्वारका का वर्नन है कि द्वारका में स्वर्ग से भी ज्यादा वहां पर जो है वैभो था उन्य यशस करीब हुआ है और वो द्वारका स्वर्ग का यश्ट तो तिरसकरित करती है लेकिन भूमी का यश्ट जो है उसको उसको बढ़ाती है उसको भूमी को और भी प्रसिद्द कर देती है वो भूमी को स्वर्ग से भी स्रिष्ट बना देती है ऐसी वो द्वारका क्यों कि द्वार्का तो भूमी पर है ना इसलिए वो तो भगवान ने प्रकट की इस धरातल पर इसलिए इस धरातल का महिमा और भी मंडित हो गया स्वर्ग के यश्ते भी ज्यादा और उस द्वार्का नगरे में क्या बोला है पश्चंति नित्यम यदनो ग्रहे शितम स्मीत वालोकम स्वपति स्मयत प्रजा स्वपति स्मयत प्रजा तो वो जो खुशस्तलिय द्वार्का है अधर इसलिए उस द्वार्का नगरी में कितने वो प्रजा जो है कितनी वो प्रजा जो है भाग्ये शाली है कि जिसमें वे अपने स्वपति अपने शुरी क्रिश्ना जो उनकी स्वामी है उनके सुंदर चित्वन भरे उस मुख को स्मीता व लोकम देखते रहते हैं कि जिसमें अनुग्रह ही अनुग्रह भरा है कृपाही कृपा भरी है ऐसे वो द्वार का वासि कितने सौभा के शादी है हस्तिनापुर की स्त्रियां जो है वो गुंगान कर रहे हैं कि कितने वो द्वार का वासि भगवान हम लोग तो आज देख पा रही है भगवान के सुन्दर स्मित को और ऐसी इच्छा हो रही है कि कभी भी ये दृष्ट हमारे सामने से चला नहीं जाए तो वो द्वारका वासी कितने महान हो गए कि जो सतत अपने उन भगवान का सुन्दर स्मिताव लोक वाला मुखमंडल देखते रहते हैं तो धन्य है वो द्वारका नगरी इस प्रकार से बुन्गान जो है यहां पर किया जा रहा है प्रभूपाद स्वर्ग लोग का पहले कंपैरिजन करते हैं कि कैसे स्वर्ग लोग में बहुत-बहुत उन्यकर्म करके विक्ति पहुंचते हैं और स्वर्ग लोग में काफी सारा वैभाव है लेकिन द्वारका की वज़ह से उस स्वर्ग का तिरसकार हो गया है और भूमी स्वर्ग से भी अधिक गरिमाशाली हो गई है लेकिन द्वारका के कारण पृब द्वारका का सुंदर वर्मन है रिवांश में या भगवत में भी है तो इस प्रिथिविक के तीन स्थान व्रंदावन मतुरात था द्वारता ब्रह्मान के प्रसिद्ध लोकों से कई अधिक महतोपूर्ण यह बात है कि द्वार का स्वर्ग लोक से इसलिए अधिक पहतोपूर्ण है क्योंकि जिस किसी को भगवान की स्मित चित्वन प्राप्त होई है उसे इस सड़ी गली प्रत्वी पर फिर से नहीं आना पड़ता जिसे भगवान ने भी दुख का स्थान बताया वह स्वर्ग से तो नीचा आ लेकिन यहां पर तो द्वार का जो है उसको किसी ने प्राप्त कर लिया तो फिर ऐसा वेक्ति सड़ी गली प्रत्वी पर फिर से नहीं आएगा तो इसलिए द्वार का स्वर्ग से भी ज्यादा और यह बात बताया जा रहा है यह बात जो है बहुतिक जगत में आएगा नही जो है सिंद्व इसलिए द्वार का स्वर्ग लोग से भीसरेशन चहिए तो इसलिए बड़े जल्दी हो जाएंगे अंतिम्ष लोग जो है उसकी थोड़ी सी चर्शाएंगे प्रभुजी दर्णगत पढ़ा है जिसे वे सब उनके अधार अधरामत का निरंतर आस्वादन चुम्मन द्वाना कर रही है वज भूमी की बालाएं ऐसी के पाकी कल्पना से ही वहुदा मौचित हो जाती थी थाक्यू बालाएं तो देखें ये श्लोग जो है अभी इसका विशे जो है स्वावभाविक रुक से बदल जाता है तो इसलिए विश्वनात चत्रवरती जीव गोस्वामी समझाते कि ये श्लोग जो है शांत रतिकी स्त्रियों ने नहीं बोला है ये माधुरिया रतिकी स् वो जो श्लोग है वो इस परकार से बोला है तो इसलिए 27 आ मतलब इस श्लोग से 28, 29, 30 ये तीन श्लोग जो है ये आप जानिए कि श्रिंगार रति या माधुरिया रति वाली स्त्रियों ने बोले है ठीक है तो क्या बोल रहा है ये श्लोग देखें नूनन व्रतस्नान हुत पानी भी वो भगवान की द्वारका की रानिया जिनोंने भगवान का पानी ग्रहन किया है कितना उन्होंने अपले पिछले जीवन में उन्होंने भगवान को कितना अच्छे से अर्चन किया होगा व्रतों के द्वारा अतीर्थक शेत्रों में सनानों के द्वारा यव्यों के द्वारा इन सब के द्वारा उन्होंने भगवान की कैसी समर्चना की होगी कि जिसके कारण ये रानिया भगवान के पानी ग्रहन कर पाई और उसके कारण वे भगवान का अधरामृत जो है भगवान के अधरों का अमृत पान कर पा रही है क्योंकि उनकी पत्नी है तो क्या सौभाग्य होगा उस वाभाविक रोख से वो उस सौभाग्य के बारे में वनन कर दिये जो एक श्रंगार रस्के भव्वत के लिए उपलब्द है जैसे भगवान की रानिया हो या गोबिया आदी हो ऐसे और क्या बोलती है देखिए पिबंतिया सक्थि अधरामृतम मुहूर जो रानिया भगवान के उस अधरामृत का पान कर पाई बार बार व्रजस्त्रिया है सामु मुहूर यदाशाया व्रजस्त्रिया तो जिसका केवल चिंतन करके मुर्चित हो जाती थी व्रजस्त्रिया जिसका यदाश्या जिस अनुग्रह की केवल चिंतन करने से अनुग्रह के बारे में उस सोच के केवल समव हो वो जो है मुर्चित हो जाती थी ऐसे उस अधरामृत का पान ये रानियां कर पाई ये बात बोले जाए तुश लोग को देखा तो ऐसे लगता है यहाँ पर ऐसे बोला जाए कि गोपियां तो सिर्फ आशा करती थी भगवान के अधरामृत का रानियां तो प्राप्त कर चुकी है बार बार प्राप्त करती है तो ये रानियां गोपियों से श्रेष्ट है ऐसा लोग का कुछ भाव प्रकट हो सकता है यहाँ पर ऐसा लग बड़े जयाँ रहा होगा अपने से लिख है कि नहीं कुछ क्या बोला जा रहा है पिबन्टिया सक्थ और वह यह यह रानियां बार भार भगवान के ध्रामृत का पान करती है जिसका केवल आशा करके गोपियां तो बिचारी केवल उसका केवल चिंतन करके ही बुर्चित ह जाती थी ऐसे बात किया है जिसकी आशा से जिसके आशा से ऐसे लेकिन इस लोग को विश्वांत चक्रणुटी ने बड़े सुंदर भाव से एक्स्प्रेन किया है कि एक्चुली हस्तिनापूर की स्त्रिया जो है गोपियों को इस रेश्ट कह रही है क्या भाव है इसमें ऐसा भाव है कि अरे भाई गोपियां तो इतने उत्कट प्रेम वाली है कि केवल श्रीकृष्ण के अध्रामृत का पान करना इसका केवल विचार भी उनको मुर्चित कर देता है तो एक्चुली में वैसा हुआ वैसा उनका भगवान का आदान प्रदान हुआ उनका तो वो तो क्या होगा वो तो फिर उनके प्रेम का उत्कट आवस्ता क्या होगी उनमात की ऐसे बोला जा रहा है जो वो सोच के मुर्चित हो जाती है, तो जब actually में भगवान का उनका वैसा आदान प्रदान होता था, भगवान उनके वैसा अनुद्रह करते थे, तो उनका क्या होता होगा, ऐसे बोला जाता है, actually वरजस्त्रिया ही स्रेष्ट है, रानियों से ज्यादा स्रेष्ट है, उनका प्रेम इतना उत्कट है ना, कि उनको स्मृती भी आती थी ना, श्री कृष्ट के साथ पिछली रात में लीला ने, ऐसा कुछ श्री कृष्ट ने उनको श्रिंगारिक आदान प्रदान किया, तो उसके याद से गोपियां मुर्चित हो जाती थी, आप सोचे, तो वो उनका उत्कट प्रेम था, वो उनकी विशेश था, यहाँ पे रानियां वगरा उनका भी प्रेम था, लेकिन वैसी उत्कट था, जो गोपियों की थी, जो कि केवल याद करके मुर्चित हो जाएगी, ऐसी उत्कट था, रानियों की बोली नहीं है, तो इसलिए गोपियां श्रिष दोनों भी भगवान के अधरामरित को पाई लेकिन गोपियां तो ऐसी थे कि वो केवल उसका स्मृति मात्र से उसके अनुभाव की स्मृति मात्र से या उसकी चिंतन मात्र से वो गोपियां ध्रा धर्ड मुर्चित हो जाती थी ऐसे तो रानियों पे वैसा प्रभाव उतना ग परचाय गया है कि रानियों से भी बोपियां श्रेष्ट है अम वरजभुमे के बाला एंजो है यह बात है यह सब भगवान का शुद्ध आदान प्रदान है प्रेम है यह सब प्रेम की बाते है एक्शली हम लोग तो इसके ज्यादा काबिल भी नहीं है यह सब चीजे बोलने क कि जितना श्लोक में जितना बोला है उतना ही मैं आपको भी बोल रहा हूं उतना ही समझा रहा हूं और कुछ ने आगे तो यह बात है तो प्रवपाजी आगे देखे तात्परी में क्या लिखते है शास्त्रों में दिये गए धार्मिक अनुष्ठान बद्धर जीवों को सं देखे धिरे परमेश्वर की दिव्य सेवा करने का अवसर पाने की अवस्था तक उपर उठ सके शुद्या अध्यात्मिक जीवन इस अवस्था को प्राप्त करना सर्वोच्य सिद्धी है तो देखे प्रवपार्ची कहते हैं कि धिरे धिरे धार्मिक अनुष्ठानों से हम सांसारिक गुणों से परिशुद्ध होना है और फिर अंध में हम लोग हमारे सर्वच्च वस्था में शुद्ध वस्था में भगवान की सेवा के पात्र बन जाते हैं भगवान से शांत दास्या माधुरिया आदी एक रस में हम लोग जो है उनकी सेवा कर पाते हैं तो यहां पर माधुरिया रस्के भक्तों के गुंदान जो है यहां पर हो रहे हैं, माधुरिया रस्के न पर प्रकार काुझण घंदान करेंगे, शांतरती वाली थी तो भगवान का सृष्टी में यहां प्रयोजन यह सब प्रकिया ने जिन से भगवान का विवा हुआ है तो देखे प्रवपर जिखे ते द्वारका की रानिया स्वकिया थी अर्था तवे विधिवत रूप से ब्याही हुई थी लेकिन ब्रज की बालाएं उनकी सब तरुन मित्र थी जब वे अन्ब्याहे थे तो ये भगवान की सहलिया भगवान के प्रियाएं है सारी जो ब्रज झबालाएं है और ये भगवान के ब्रभवान का जो प्रेम का प्राकट्टे है वह इन दो परकार से स्वकिया और परकिया भाव में होता रहता है यह बहुत वुच्छ दर पे बाते हैं ACTलि यह सब क्यूंब क्या हूं का वह सविकार करते है कैसे उस भाव में एक प्तकत साह तो जो कि व्रजवालाएं वो श्रिष्ट मानी यह द्वारका की रामियों से भी यह भगवान के उना वरजवासी राधराने आदी गोपियों को प्रवपाद अंत में के सब इसको तो लोग समझते नहीं है इसको तो विक्रुषसारी रूप देते हैं सोचते है कि लड़का-लड़की का प्रेम प्रकरण जैसे होता है वैसे गाने माने में लिखते है वैसे लोग को पता नहीं है यह दुर्भाग्यवश्ट है कि कई बार लोग समझ नहीं पाते क्या है राधा प्रश्णा जो भगवान की रासलूला है यह उसमें कोई विकृता संसारी गुन नहीं है बहुत अच्छा सुन्दर लॉजिक प्रवपार जी देते हैं अगर उसमें विकृत संसारी गुन होता था यदि ऐसा ही होता तो श्रील शुगदेव जैसे मुक्तात्वा ने उसका अस्वादन करने का कष्पन उठाया होता था और नहीं भगवान चैतन्य मह महाप्रभु ग्रहस्त जीवन त्याद करने के पश्टा इन विश्यों के पृति आत्रिश्ट होता था तो अगर इस राधा-कृष्ण की दिलाओं में या गोपियों की दिलाओं में कुछ भौतिक बुण होता था तो भाई शुगदेव घुस्वामी जैसे जन्मजात जन् नारद मुनी क्यों प्रविष्ट होते हैं भगवान की लिलाओं राधराने गोपियों के साथ लिला विशाकर के साथ जब भगवान की लिलाओं होते हैं तो क्यों आते हैं उदर नारद मुनी क्यों क्यों कि ये सब कुछ आध्यत्मिक है ये सब कुछ जो है बहुत उच्छ तरकी बाते तो बस इस लोग का भाव इतना ही था कि ऐसे वो जो भगवान के माधुरिय रसवाले भगते उनका गुंदान हो रहा है और उसमें भी खास करके गुपियों का गुंदान हो रहा है कि वो कितने महान है यह सम्मो महु यदाशया जिसके केवल चिंतन मात्र से वो गुपियां भाव विभोर हो जाती थी वो वास्तविक अधरामृत का पान करती थी तो फिर उनके उत्कट प्रेम क्या बात कहे इस प्रकार का कईमुत्य निया यहां पर लगाया गया है यह बात है ठीक है तो देखे कि इसमें दोश्लोग बचे हैं और फिर अंध में थोड़ी सी स्टोरी लाइन है तो शायद मुझे इसको उसे पच्छीस मिनिट लगे कल ज्यादा से ज्यादा उससे ज्यादा नहीं लगेगा पच्छीस तीस मिनिट तो कल मैं जो हूँ ग्यारवा अध्या प्रारम करूंग को कल पूरा करेंगे और फिर यारव याद्ध्या करते हैं चेकर यहां पर रुपता हूं भी किसी को कुछ प्रशन है तो पूछी है जिनको सिवा यहां पर आगे बढ़ सकते हैं यहां पर क्लास करूपर कुछ प्रश्णाएं किसी का पूछे प्रश्णाएं इन 28 वेश्ट लोग तक कुछ पूछना है आपको नावातर प्रव बोली जैसे हमने भी सुना कि यह प्रले में प्रह्मा जी भी विलीन हो जाते हैं अबरो यह नहीं कहते उसको प्रह्मा जी शयानम कहते हैं वहाँ निद्रित अवस्था में चले जाते हैं व हुए अब कि जीव जी विलील विलिन हो जाते है जो की अन्यान्य जीव है लेकिन ब्रह्मा जी जो है वहाँ शयान अवस्था में होते हैं, ठेक है, जो रुद्र होते हैं प्रभू, रुद्र अगर आप देखोगे, तो एकादश रुद्र है, तो उसमें जो प्रमुक रुद्र है, वो कैलास पर निवास करते हैं, ठेके नहीं, और फिर उनके भी जो प्रमुक है, वो सदाशिव है, जो मूल कैलाश में निवास करते हैं एक इस जगत में कैलाश है एक मूल कैलाश है जो आध्यत में जगत में ही माना गया है तो यह जो इस जगत के इस जगत के जो रुद्र है तो वे रुद्र भगवान को पूरे ही प्रले में सहयता करते है तो जब प्रलय हो रहा होता है प्रलय के काल में मतलब ब्रह्मा जी की रात्री में तो एक्चुली शिव एक्टिव रहते है तो क्योंकि वो तो प्रलय का यह है ना काल तो उस काल में फिर सब कुछ जलाकर और फिर बाद में पानी से आप लावित करके वो सब कुछ कारिय करने के बाद जो है फिर शिव जो है वो कारिया प्रले का होने के पश्चाद शिव मतलब अपना कारिया समाप्ति करके सिद्ध करके फिर बैठ जाते हैं तो जो बाकी सब जब निद्रिस्तावस्था में है देखा जाए तो शिवजी कारिया रथ है शिवजी जो है वो प्रले का का कर रहे हैं इस प्रकार से इसका वर्नन किया गए पैप आ इस प्रबू जो फिर जो सदाशिव है उनका क्या है वो किस प्रलेम करें इस जगत में वो कुछ पार्य करते नहीं वो हमेशक 2400 घंटा वो भगवान का गुंदान करते रहते पारवती के साथ में और अपने रुद्रगनों के साथ में वो तो एक वाइकुंट जगत ही है कैलास वो वाइकुंट से भिन्न नहीं है बस वहाँ पर शिवजी जो है वो अपने पारशदों के साथ नित्य भग्वान का गुंदान करने में लगे रहते हैं तो वह वहाँ के अधिष्ठान देवता है आप कह सकते हूं कि जो प्रमुक है डिसाइडिंग डिटी है वो शिवजी है लेकिन वो शिवजी भगवान के गुंदान में है उनका तो कुछ कारिय नहीं होता है ये सब सारे गुनगान में रहते है भागवान के, लेकिन रुद्र जो है वो, अब प्रल्य के वक्त आपने एकादष रूप प्रकट करते है, प्रल्य नहीं होता, तो एक अकेले रूप में रहते है, शिव के दूप में, शिव और देवी, इस जगत के प्राकृतिक कालास में निवास करत है तो यह बात है ठीक है कि अ कि अ कि अ कि अन्य कोई प्रश्णा सुंदर केश्व प्रभू बोदी कि अ कि अब जारे प्रजी अब प्रजी जैसे की दो तिन प्रश्ण थे मिले एक तो जो बता है कि इस जीव है जिवस मताते हैं कि जीव जब आत्यात्म के अध्यात्म आसे यसे जब जाते हैं तब तो आध्यात्म है कि अधिराथ हो गई कई नहीं ज़ोग बिट बेट करते हैं तो नहीं जाते हैं जाने का और आने का जीवों प्रहमा जी के साथ का बेट करते हैं कि वह इंडिविजुली चले जाते हैं और आजाते हैं कि प्रोग कई सारे विश्व हैं इसमें आपको भागवत अच्छे से जानना पड़ेगा कहां पर कौन से मार्ग की बात हो रही है अगर भक्ति मार्ग है तो फिर भक्ति मार्ग में अगर कोई शुद्ध वक्त बनता है मार्ग में तो उसको ब्रह्मा जी के लिए रुकने की क्या जरूरत है क्यों रुकेगा वो ब्रह्मा जी के लिए उसका शुद्धी हो गया है वो चला जाएगा बस एक दूसरा एक मार्ग होता है क्रमा मुक्ती का आप जो बोल रहे हैं वो क्रमा मुक्ती की बात हो रही है तो क्रमा मुक्ति के मार्क से जब वो ब्रह्मा जी के जगह पे चला जाता है तो वहाँ पे दो आप्शन रहते हैं उसको एक तो वो ब्रह्मा जी का काल अंतकाल होने तक रुके और ब्रह्मा जी के साथ चला जाए या तो फिर तुरंत चला जाए दोनों भी संभव है तो उसम पूरी हो जाती है ब्रह्मा लोग देखने की तो सारा मल जो है वो विरहित हो जाता है उसके बाद में वो क्रमा मुक्ति वाला अगर वो ब्रह्मा जी के लिए रुकेगा नहीं तो चला जाता है और फिर प्राप्त कर लेता है वो आगे का ब्रह्मा सायुट या शरीर सायुट जो चाहिए हो और अगर वो ब्रह्माजी के साथ भगवान के धाम जाना चाहता है तो फिर रुख जाता है जो ब्रह्माजी के प्लैनेट पे ब्रह्माजी के साथ भक्ति करते हैं वे सब ब्रह्माजी के साथ ही जाते हैं वे जो है उनको अपने जीवनकाल में उतना जीवनकाल दिया गया रहता है कि वो ब्रह्माजी तक रहेंगे ही रहेंगे वो ब्रह्माजी जैसे वो ब्रह्माजी के साथ उनके पुत्रा दी है नारद है वगेरा ये सब वो ब्रह्माजी के काल तक रहेंगे तो वो ब्रह्माजी के साथ ही जाते हैं और इसके बावजुत कुछ ऐसे भ शरीर में जाके फिर से वापस आता है और शरीर धारंग करता है और वो जो है भगवान को प्राप्त नहीं होता है तो उसके साथ वाले भी फिर जो है वो क्योंकि उनमें कुछ दोश रहता है उसके कारण वे भी इधर ही रह जाते वो नहीं जाते है तो देखे कोई एक विरला जीव ऐसा हो सकता है कि जो ब्रह्मा था लेकिन तो भी महाप्रलय में गया नहीं वापस लेकिन इस कार्थ यह नहीं होता कि हर जीव ब्रह्मा है हर जीव ब्रह्मा नहीं बोला गया है कभी लेकिन ऐसा हो सकता है कोई एकाद जीव कि जो ब्रह्मा ओके भी इस जगत में वापस आ गया महाप्रलाई के बाद में क्यों कि उसके कुछ उसके सिधान्त और उसकी भावना में कुछ स्वतंत्रता का भाव है चतुत्सकंद में आप इसको पड़ोगे चतुत्सकंद में प्रार्म में पहले अध्याय में इसका वर्णन आता है तो मुद्दा क्या है कि कोई एक व्यक्ति जो ब्रह्मा बन गया है हो सकता है इस जगत में संसार में घूम रहा हो पॉसिबल लेगिन हर कोई ब्रह्मा है ऐसे नहीं बहुते हैं ऐसे तो नहीं पहले जासे ठीक है में पहले सुना है कि जीव उपा से नीचे गिरता है तो मतलब बनता है और यह विशह वो जीव का पतन वातन में चला जा रहा है जोड़िये वो करो अलग से बात करेंगे उसके दूसरा प्रोजी थोड़ा साइट आउट है कि कर मैं एक शेशम पताय की कुई वक्ति से बात कर रहा था तो ऐसे ही जीव के सरीर के निर्मार के उसे थोड़ा चर्चा हो रहे थी तो चर्चा कर रहे थी कैसे भगवान अपनी वहरंगा शक्ति के जारे जीव को एक शरीर ब उन्होंने पूछा तो नहीं बताए कि यसे लगवन की जो भूदे भी है पर वो अंतरएंगा सकति नहीं है पर यहां पर प्राइट जेगत में दिखाई दिती है कि उपरत्वी है करेकी तो जी चित्सक्ती है वो उसके दरा शरीर बना है तो फिर वो इसको भौतिक शक्ती कैसे बोल सकते हैं इसके मिश्चाने प्रोजी कैसा इसके उपने पूछाने उनको चित्शक्ति का शरीर है तो फिर उसका विगटन क्यों हो गया है हुआ है तो उसका कहना अगर उस वेक्तिका ऐसा है कि जो देवी है भूदेवी जो की भगवान की शक्ति है वो तो निश्चित रूप से चित शक्ति है लेकिन वो जो चित शक्ति है क्या वो भगवान को इस जगत के जीवों को शरीर दे रही है ऐसा बोल रहा है वो ये तो बरावर नहीं है ये तो माया शक्ति के लिए वो रोल दिया गया है हां इस जगत में जो भूदेवी होती है उसको जीव तथवा माना गया है तो अलग विशे है इस विशे को आप krishna संदर्व में पड़िये खृषन संदर्व में भगवत संदर्व में हम भगवां की शक्तियों का वर्णान है तो उसके आधार पे आप उसको इस वेक्ति से बात कर सकते हैं ठीक है भगवान की सोला सोला शक्तियां और फिर उसके विस्तार तो उसमें भू लीदा सब कुछ आता है तो यह थोला समझे यह को चीजी लगा जैसे अभी तक हम जैसे तो आप बोले जल्दी तो इतना सिंपल स्टेट्मेंट नहीं है कि चारो संपरदाय की सिर्धान सब वैसे ही सेम है करके यह तो काफी सरल हो गया बोलना जब आप सिद्धान्त में चले जाते हो तो उसमें तो काफी भेद होता है काफी सारी शैली काफी सारे डीटेल्स बदलते हैं तो तो सारे संपरदाय में वही फिलोसपी है तो इसको पूर नहीं है अनिवारिया तत्व की बात हो रही यह अगर कोई ऐसा सोचता है कि सारे तत्व समान है फिर मैं कोई संपरदाय से ज्ञान दूँ वही ज्ञान मिलेगा नहीं है ऐसे बात नहीं है काफी सारे भेद भी है अलग-अलग प्रकार से चीज़े समझाई गई है रसों का भेद है कुछ तात्रिक विचारों का भी भेद है तो सब कुछ सब जगह सब संपरदाय में सेम है यह ऐसा नहीं बोलते है जो जानकार है वो जानते है कि भेद क्या होता है और समानता क्या होती है तो भगत भगवान और भगती शाश्वत है यह तीन तत्वों का शाश्वत तीन तत्वों की नित्यता यह आप समानता बोलिए भगत नित्य है भगवान निथे ह्म यहाँ तक ठीक अब है इस लिए कभी कोई चीजे सरलता से बोली जाती है सहज ज्यादा गहराई से नहीं बोली जाती, तो उसको ठीक है, बोलना चाहिए, लेकिन जहां आप ग्यान में अंदर बढ़ने लगे, तो आपको फिर समझने लगता है, कि जितनी सरल चीजे बोली जाती है, वैसा है नहीं, क्योंकि भाई, वैसे ही होता है, दर्शन जटिल हो कई सारे ब्हें समानता क्या है जानिंए आप समानता वाले बोलने वाले बोलने वाले लोग है तुफिर भेज्ट ए अप Patriine उप देखिया आपका रोल डुन प्रूें संहुन आपको का इसा है हम लोग कउ पर बैस करिये ठाहे है सब्वाइशनल ठीक है जानना चाहिए कहां तक किस हद तक बोले ठीक है येस परूब नो प्रॉब्लम चाहिए अन्य कोई किसी का प्रश्णा है ठीक है तो फिर रुकते हैं आज के सत्रह में जितना गहराई से अध्यन करेंगे न उतना समझेगा कि क्या क्या है करके ऐसे दूर से सब कुछ समान दिखता है नजदिक जाते हैं तो फिर दिखने लगता है कि अरे भाई इधर तो ये भी है ये भी है ये इस कारत ये नहीं है कि देखिए चारोबी संप्रदाय प्रामानिक है लेकिन उस प्रामानिकता में उसका तत्वा उसका रस अपना विचार है वो काफी बड़ा होता है चीज़े आप भक्ति की परिभाशा पर केवल श्री संप्रदाय और वैश्नों मतलब गोड़िय वैश्नों संप्रदाय पर बुक्स लिखे जा सकते हैं केवल भक्ति की प सब चीज़े समझनी चाहिए स्विकारनी चाहिए और चानना भी चाहिए कि चीज़े इतनी सरल नहीं होती है सिंपल नहीं होता सब कुछ देफ्ट में जाते हैं तो कई परकार के विशय आते हैं उसमें कई पहलू होते हैं ऐसे तो चारों संप्रदाय में भगवान ने प्रबॉद saràब अज दॉबर वे उता सिर्णाएं के लिए उसके लिए अच्छे से पता होना चाहिए बहुत गहराई से चाहिए फिर्ण कर पाएंगे मड़ अलग आपका डाउट चोटा नहीं है, कल पूछ लीजिए। गंतराच्रिमत भागवतम की चाहिए। श्रीलप रभुपात की चाहिए। निताय गोड प्रिमानन देख। धन्नवाद तो जैरे किस्टमत तरहा। तरह किस्टमत तरहा।